हेलो गाइस, मैं आप लोगों के लिए एक न्यू Chinese Drama लेकर आ गई हूँ, जिसके स्टार्टिंग में हमें हमारा मेन लीड छोटा बच्चा दिखाया जाता है, जिसका नेम विकी होता है, पर सभी उसको निकनेम से वी बुलाते हैं। ये अपनी मॉम के साथ पार्क में आया होता है। वहाँ पर उसने एक राइड लेने के लिए जाना होता है। अपनी मॉम को कहने लगता है कि मैं राइड लेने के लिए जा रहा हूँ, पर मॉम आप यहीं पर रहना। उसकी मॉम कहती है कि हाँ ध्यान से जाना, गिरना नहीं, मैं तुम्हारा यहीं पर खड़े होकर वेट कर रही हूँ। ये बात कहने के बाद वो वी को वहाँ से भेज देती है। वी जो राइड ले रहा होता है पहले राउंड पर अपनी मॉम को देखता है, हाई भी करता है। दूसरे राउंड में भी अपनी मॉम को देखता है, हाई भी करता है, पर उसकी मॉम के दिमाग में पता नहीं क्या चल रहा होता है, वहाँ से गायब हो जाती है। थर्ड राउंड में वी को अपनी मॉम नहीं नजर आती। ये देखकर तो वो परेशान हो जाता है कि मॉम कहाँ पर गई। मॉम को आवाजें देने लगता है कि मॉम मुझे ये खेल नहीं खेलना, अब जहाँ भी हो बाहर आ जाओ। पर राइड के एंड होने के बाद वो अपनी मॉम को ढूंढ रहा होता है, पर उसकी मॉम उसको कहीं पर भी नहीं मिल रही होती। आसपास के लोग उससे पूछने लगते हैं कि तुम्हारी मॉम कहाँ गई, पर इसको तो किसी के फेस ही नहीं नजर आ रहे होते, क्योंकि मॉम के जाने के बाद इसको Face Blindness हो चुकी थी। अब ये वहीं पर लोगों के सामने बेहोश हो जाता है। और वैसे हमें नेक्स्ट सीन में दिखाया जाता है कि वी को उसके ग्रैंडपा हॉस्पिटल में लेकर आया होता है डॉक्टर से उसकी आंखें चेक करवाने के लिए। पर आईसाइट चेक करवाते हैं, पर आईसाइट को कोई भी इशू नहीं होता। पर डॉक्टर कहने लगते हैं कि अगर इसे लोगों के फेस नजर नहीं आते तो इसको प्रोसोपेग्नोसिया हो चुका है, मतलब Face Blindness हो जाना, क्योंकि शायद इस पर किसी बात का गहरा असर हुआ है। तो ग्रैंडपा बताने लगते हैं कि इसकी मॉम जब से छोड़कर इसे गई है तब से इसे लोगों के फेस नजर नहीं आते। और फिर काफी साल गुजरने के बाद दिखाया जाता है कि वी बड़ा हो चुका था और वो अपने ग्रैंडपा की कंपनी को संभाल रहा था। कंपनी में आता है तो सभी उसका welcome करते आगे जाकर उसको IT department की एक लड़की मिलती है जो उसको डिटेल्स के बारे में बता रही होती है, पर ये आगे से कहने लगता है कि मुझे अभी कुछ भी नहीं सुनना, सबसे पहले मुझे हॉट चॉकलेट वाली कॉफी चाहिए, उसके बाद ही मैं किसी की बात सुनूंगा। ये कहकर ये ऑफिस में तो आ जाता है, पर इसकी कॉफी अभी तक ऑफिस में नहीं पहुंची थी, इसलिए ये अपने फ्रेंड चेनोन को कॉल करता है, कहने लगता है कि मेरी कॉफी कहाँ पर है। पर वो भी आगे से इसे कह देता है कि तुम्हें अब जल्दी अपनी असिस्टेंट ढूंढनी होगी, क्योंकि मैं तुम्हें रोज रोज कॉफी बनवा कर नहीं पिला सकता, और जैसी तुम्हें कॉफी चाहिए वैसी कॉफी तुम्हें तुम्हारी असिस्टेंट ही बना कर देगी, और ये मैं बस आज ही कॉफी दूंगा, उसके बाद तुम्हें कॉफी नहीं मिलेगी। इस कॉल के बाद चेनोन जब उठकर बैठता तो उसकी मामा उसके पास आते हुए कहने लगती कि फिर से क्या तुम्हें वी ने काम दे दिया, क्या वो सारा काम तुम्हें दे देता, कभी भी खुद काम नहीं करता। मैं तो चाहती हूँ कि उसके ग्रैंडपा उसके कामों को देखे कि वो कंपनी में बैठकर क्या कर रहा है। पर चेनोन अपनी मॉम को समझाने लगता है कि जैसे उसकी असिस्टेंट उसे मिल जाएगी तो वो सारा काम करेगी, मुझे उसका कोई भी काम नहीं करना पड़ेगा। पर उसकी मॉम तो वी की बातों से काफी गुस्सा हो रही होती है। तो चेनोन कहता है कि मॉम इतना गुस्सा तो मुझे वी पर नहीं आ रहा जितना आपको आ रहा है, इससे मुझे पता लग रहा है कि आप उसे कितना प्यार करती है। तो वो कहती है कि बेटा मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ और मैं नहीं चाहती कि तुम ज्यादा काम करो। तो उसके बाद चेनोन फ्रेश होने के लिए चला जाता है और हमारी फीमेल लीड लिरमफन दिखाई जाती है, जिसका निकनेम मिरन होता है। वो डिलीवरी का काम करती होती है और लास्ट में जिस घर में डिलीवरी देने के लिए जाती है वहाँ पर उसे ब्राउनी देनी होती है, पर उससे पहले उसे पता होता है कि इस आंट ने मुझे ये ब्राउनी टेस्ट करवानी है कि कहीं इसमें जहर ना हो। ये अभी बातें कर ही रही होती तो पीछे की तरफ मुड़कर देखती तो वो तो वहीं पर आकर खड़ी हुई थी। तो ये उनका ऑर्डर उन्हें पकड़ाने लगते तो वो भी आगे से इसे कहती कि टेस्ट करो, कि उनके सामने उनकी ब्राउनी खाकर दिखाते और फिर उन्हें भी देती है कि इसमें कोई भी जहर नहीं है, उन्हें ब्राउनी अच्छी लगती है। फिर इससे पूछने लगती है कि तुम्हें अभी तक कोई जॉब नहीं मिली क्या? ये सुनते उसको खांसी आने लगती है। वो तो समझने लगती है कि शायद ब्राउनी में जहर थी। पर वो कहती है कि नहीं नहीं आपकी बात से आ गई, ब्राउनी को कुछ भी नहीं है। तो वो कहने लगती है कि तुम्हें फिर जॉब क्यों नहीं मिली, तुमने इतनी अच्छी मार्क्स से ग्रेजुएट किया है और तुमने टॉप भी किया तो तुम्हें फिर भी जॉब नहीं मिली। वो कहने लगती है कि मुझे डिलीवरी से काफी अच्छे पैसे आ जाते तो जॉब की क्या जरूरत है। वो तो आंट को ये बात कहकर टाल रही होती है, पर आंट भी उसको बातें सुनाई जा रही होती है। ये भी उनकी बातें सुनने के बाद वहाँ से जाते हुए कहने लगते हैं कि आपकी चीज में कभी भी जहर नहीं हो सकता क्योंकि आपके ऊपर जहर ने असर ही नहीं करना। ये कहकर वहाँ से चली जाते पर आंट को बिल्कुल भी इसकी बात पर गुस्सा नहीं आता, बल्कि सोचने लगते कि इसको क्या हो गया है। और मीरन की मॉम और ग्रैंडमा दिखाई जाती है जो घर पर काम कर रही होती है किचन का, क्योंकि इन्हीं से उनका घर चल रहा होता है। वो मीरन के बारे में बात कर रही होती है कि मीरन बहुत सी जॉब्स में इंटरव्यू देने के लिए गई है पर कहीं पर भी उसको जॉब नहीं मिली और आज भी उसने इंटरव्यू देने के लिए जाना, अगर आज भी उसको जॉब नहीं मिलती तो हम उसको जॉब नहीं करवाएंगे, बार बार हम अपनी बेटी को नहीं भेज सकते। ये सब उसकी ग्रैंडमा कह रही होती है। मीरन भी पीछे से आकर सारी बातें सुन रही होती है और इनकी बातों को सुनने के बाद अपने रूम में जब जाती है तो ग्रैंडमा उसके पास आती है, उसके लिए न्यू ड्रेस लेकर आई थी और साथ में एनर्जी ड्रिंक भी लेकर आई थी। ये सब देखने के बाद मीरन कहने लगती है कि ग्रैंडमा आपने इतने प्यार से मुझे ये ड्रेस दिया तो मैं इसी को इंटरव्यू में पहन कर जाऊंगी और देखना मेरा लक भी बहुत अच्छा होगा, आखिर आपने इतना प्यार जो मुझे दिया है। और ये दिखाया जाता है जो अपने मोबाइल में लगा होता है तो उसकी कॉफी आ जाती है, पर कॉफी को देखते ही वो कह देता है कि मुझे ये वाली कॉफी नहीं चाहिए, मैंने कुछ और बोला था। पर वो कहने लगती है कि जैसा कि बॉस चेनॉन ने कहा था मैंने उन्हीं इंस्ट्रक्शंस पर चलते हुए इस कॉफी को बनाया है। पर वो कहता है कि इसके स्मेल से मैं पहचान जाऊंगा कि मुझे कौन सी वाली कॉफी चाहिए थी और ये कौन से वाली है, इसको अभी यहाँ से ले जाओ और मुझे मेरी असिस्टेंट जल्दी चाहिए, आज इंटरव्यू होने वाले हैं ना, तो उनको कहो कि वो जल्दी आए, मुझे एक घंटे बाद उनका इंटरव्यू नहीं करना। मीरन को भी ये बात पता चल जाती है कि इंटरव्यू एक घंटा पहले हो गए हैं। ये सुनते वो वहाँ से भागने लगती है। सबसे पहले बाइक पकड़ती कंपनी की तरफ जाने के लिए और चेनॉल भी कंपनी में पहुंच गया था। उसकी असिस्टेंट एविस उसके पास आती है और आकर बता रही होती है कि इंटरव्यू की सभी लड़कियां पहुंच चुकी है और वी इंटरव्यू जल्दी करवाए, उसे अपनी असिस्टेंट जल्दी चाहिए, पर सभी लड़कियां आ चुकी, एक लड़की नहीं आई। तो चेनॉल जब उसका नाम पूछता है तो उसके नाम को सुनते ही वो जैसे पहले से उसे जानता हो ऐसे रिएक्ट करता कहने लगता है कि वी को और भी वेट करवाओ इस लड़की के आने तक। वो कहने लगती है कि वी बिल्कुल भी वेट नहीं करेगा, वो बहुत ही ज्यादा गुस्से में है। पर चेनॉन कहता है कि जैसी लड़की असिस्टेंट वी को चाहिए वो यही हो सकती है, इसलिए वेट तो करवाना होगा क्योंकि मुझे पूरा यकीन है। अब मीरन भी कंपनी में पहुंच जाती है और भागते भागते रूम तक आती जहाँ पर इंटरव्यू देने के लिए सभी लड़कियां आकर बैठी होती हैं। वहाँ पर आते हुए डोर भी ओपन कर देती है और चीजें भी उसके हाथ से गिर जाती है। ये देखते साथ ही चेनॉन तो सर पकड़ लेता है कि इसका क्या होगा। अब मीरन जो सॉरी करते हुए चीजों को उठा रही होती है तो सामने से वी आ जाता है और वी इसकी शर्ट को देखते हुए कहने लगता है कि इसके लिए मुझे इतना वेट करवाया। वो कहती है कि मैं आज ही लेट हुई, आइंदा कभी भी लेट नहीं होंगी और वैसे भी आपने तो मीटिंग जल्दी करवा दी थी ना, तो आने में भी तो टाइम लगता है। वी को तो इस पर गुस्सा आ जाता, वो तो इसके ड्रेसिंग सेंस को देखकर इसको रिजेक्ट कर देता है। पर ये भी किसी से कम नहीं थी। वी कोई उल्टा बातें सुनाने लगते है कि तुम किसी को ड्रेसिंग से किस तरह जज कर सकते हो। पर वी भी इसका पूरा पूरा मुकाबला करने लगता, कहने लगता है कि तुम्हें पता भी है कि मुझे कितनी क्वालिफिकेशन वाली अपनी असिस्टेंट चाहिए। अब इस बात पर तो वो चुप हो जाती क्योंकि उसकी इतनी भी अच्छी क्वालिफिकेशन नहीं थी, बस वो अपनी यूनिवर्सिटी में टॉपर थी और ज्यादा एक्सपीरियंस भी नहीं था और ना कहीं उसने ऐसी जॉब की थी। वी की ये वाली बातें सुन सुनकर बाकी जो इंटरव्यू देने के लिए लड़की आई थी वो तो खुश हो रही होती है कि इसका मतलब हमारा नंबर लग जाएगा। और फिर से वो चेनॉन को कहने लगता है कि तुमने किस तरह की लड़की को ले आए हो, तो आगे से मिरन भी उसको अपना नेम बता देती है कि मेरा नेम निरमफन फिसमफिसाई है, तो आप मुझे मेरे नेम से बुला सकते हैं। ये कहकर वहाँ से जा रही होती है तो वी उसको वहीं पर रोक लेता है, कहने लगता है कि तुम मुझसे आकर ऑफिस में मिलना। जैसे कि वी भी इस नेम से अट्रैक्ट हो गया और इसको पहले से जानता हो या जानना चाहता हो। अब मिरन भी ऑफिस में आ जाती है जहाँ पर वी भी आ जाता है और चेनॉन भी आ जाता है। अब वहाँ पर आने के बाद भी उसे कहने लगता है कि अगर मैं तुम्हें अपनी सेक्रेटरी रख भी लेता हूँ तो तुम्हें ऐसी क्या खास बात है जो मैं तुम्हें रखूँ। तो वो बताने लगती है कि मैं चीजों को बहुत जल्दी से याद कर लेती हूँ और समझ भी लेती हूँ, मुझे काम बहुत जल्दी सीखना आता है, इसलिए आप मुझे रख सकते हो। तो वो भी कहने लगता है कि मैं तुम्हें रख तो लूँ पर तुमने अपनी ड्रेसिंग को चेंज करना होगा। ये बात चेनॉन को भी कह देता है कि इसकी ड्रेसिंग को चेंज करवाओ, पर वो तो फौरन से मना कर देती है और कहने लगती है कि तुम्हें पता भी है कि मेरे लिए इस ड्रेस की क्या वैल्यू है। पर वो भी कह देता है कि अगर तुम अपना ड्रेस चेंज नहीं करोगी तो ठीक है, मैं भी तुम्हें फायर कर देता हूँ। और साथ में उसको काम याद करने को भी दे देता है कि मिस टॉपर आपने ये सारा काम याद करके आना है, अगर आप ये याद करके आ गई तो आप हायर हैं वरना आप फायर हैं। अब इसके पास तो कोई दूसरा ऑप्शन नहीं बचा था, पर ये इतने से काम को देखकर कहने लगती है कि, कि आपकी प्रिंटर मशीन खराब हो गई थी। अब ये सुनकर तो वी को गुस्सा आ जाता है, पर चेनॉन वहाँ के माहौल को ठंडा करने की ट्राई कर रहा होता है, पर वी तो उसको और भी फाइल्स पकड़ा देता है और कहने लगता है कि ये काफी या और भी दूं, ये सब आपको कल के दिन तक याद करके आना है। अब वो भी इन बातों को एक्सेप्ट करने के बाद वहाँ से चली जाती है। चेनॉन भी उसके साथ साथ जा रहा होता है। चेनॉन को देखकर लड़कियां स्माइल कर रही होती है। देखकर मीरन कहने लगती है कि आप तो लगता है काफी अच्छे बॉस हैं जो सभी देखकर आपको स्माइल कर रही हैं। तो वह कहने लगता है कि मैं इतना भी अच्छा नहीं हूँ जितना तुम मुझे समझ रही हो, अगर मैं गुस्से में आ जाऊँ तो मैं वी से भी ज्यादा गुस्सा करता हूँ। इधर बेचारा वी मिरन के जाने के बाद सोचा होता है कि क्या मैं बैड बॉय बन चुका हूँ, पता नहीं वो लड़की मुझ पर बॉस क्यों बन रही थी, पर उसमें ऐसी क्या बात है, उसे तो मुझे भी चुप करवा दिया और लगता है मैंने भी उसको कुछ ज्यादा ही बातें सुना दी। ये सारी बातें तो वी को बाद में फील हो रही होती है। और चेनॉन जो मिरन के साथ जाते हुए उससे बातें वगैरह तो कर रहा होता है और उसे कहने लगता है कि तुम्हें अपने हेयर स्टाइल और चीजों को चेंज करना होगा, क्योंकि अगर वो तुम्हें रख लेता है तो बाकी लोगों को क्या बताएगा कि तुमने ऐसा क्या देखा जिसकी वजह से तुम्हें रख लिया, क्योंकि तुम्हें ज्यादा एक्सपीरियंस भी नहीं, उन लोगों को ज्यादा एक्सपीरियंस है। मिस मिरन वो तो अपना रियल नेम सुनने के बाद बिल्कुल शॉक हो जाती है। अभी पूछने वाली होती है कि आपको मेरा नेम रियल कैसे पता चला, तो वो बताता है कि तुमने इस कंपनी में बहुत ही बार अप्लाई किया है और तब से मुझे तुम्हारा नेम और तुम्हारी शक्ल याद हुई हुई है, पर तुमने अपने नेम को चेंज क्यों कर दिया। पर चेनॉन ने अपने असिस्टेंट को उसकी फाइल्स पहले से दे दी थी कि कार में जाकर रख लो, क्योंकि ये हायर हो चुकी है और किसी और का इंटरव्यू लेने की जरूरत नहीं है, इस चीज की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, मुझे पूरा यकीन है। और उसको भी न्यू ड्रेस डलवाने के लिए ले जाता है। वो न्यू न्यू ड्रेस पहनकर उसको दिखाने के लिए आ रही होती है, पर चेनॉन को एक भी ड्रेस उस पर अच्छा नहीं लग रहा होता और लास्ट में जो वो ड्रेस ट्राई करती है वो चेनॉन को बहुत ही अच्छा लगता है, यहाँ तक कि वो उसकी तरह के और भी ड्रेसेस पैक करवाने को बोल देता है और कहता है कि अब तुम्हारे हेयर स्टाइल की बारी है। उसको सैलून में ले जाता है जहाँ पर उसको न्यू हेयर लुक दी जाती है। अब ये जब वापस घर पर आती है तो इसकी माँ पहले तो इसको नहीं देखती, जब देखती है तो इसके बालों को देख के पूछने लगती है कि तुम्हारे बालों को क्या हुआ।
और इतने ज्यादा शॉपिंग बैग कहाँ से लेकर आ रही हो? तो वो बताने लगती है कि मॉम ये सारे कपड़े हैं। तो उसकी मॉम कहती है कि ये ज्यादा खर्चा नहीं हो गया। तो मीरन कहती है कि ये मेरी तरफ से नहीं है बल्कि ये कंपनी वालों ने मुझे दिए हैं। ये सुनकर तो उसकी मॉम शौक हो जाती है कि क्या मतलब इसको कंपनी में जॉब मिल गई है और उसके लिए इतना खुश हो रही थी। पीछे से ग्रैंडमा भी आ जाती जो पूछने लगती कि क्या हुआ, तो वो बताती कि कंपनी वालों ने मुझे रख लिया है। ये सुनकर तो उसकी ग्रैंडमा के हाथ से भी चीज नीचे गिर जाती है और उनके साथ खुश होने लगती है। पर वह कहने लगती है कि अभी तो उन्होंने मुझे परमानेंट नहीं रखा, पर मुझे यकीन है कि मैं परमानेंट भी हो जाऊंगी। और फिर जो उसको काम मिला हुआ था वो रात तक याद करने के लिए बैठ जाती है। सारी फाइल्स को अच्छे से पढ़ने के बाद जब फ्री बैठती है तो उसकी मॉम कहती है कि अब तुम जाकर सो जाओ। पर वो अपनी मॉम से पूछती है कि मॉम आप किचन में क्या काम कर रही है। वो बताती है कि मुझे ऑर्डर आया हुआ है एप्पल पाई का, बस वही बना रही हूँ। तो मिरिन भी कहती है कि मॉम मैं आपके साथ हेल्प करवाती हूँ, पर उसकी मॉम मना कर देती है कि तुम्हें जाकर सोना चाहिए, कुछ घंटे नींद पूरी कर लो, अभी तुमने कंपनी भी तो जाना है। पर वो कहती है कि मॉम मैं बहुत ज्यादा खुश हूँ, मुझे ये सारा काम याद भी हो गया और मैंने कंपनी में भी जाना, पर उससे पहले मैं आपकी हेल्प भी करवाना चाहती हूँ। ये कहकर खुद ही किचन में चली जाती है मॉम की हेल्प करवाने के लिए। अब नेक्स्ट डे जब कंपनी में आती है तो चेनॉन तो इसे देखते का देखता रह जाता है क्योंकि वो इस ड्रेस में काफी अच्छी लग रही थी और इस हेयर कट में भी, यहाँ तक कि असिस्टेंट भी कहने लगते हैं कि ये तो बहुत अच्छी लग रही है। तो चेनॉन कहता है कि तुमने बहुत अच्छे से कवर किया है और अब बस तुम्हें वी के पास जाकर हेलो करना है, देखते हैं कि वो तुम्हें अप्रूव करता है या नहीं करता। तो ये भी उसके बाद वी के ऑफिस में पहुंच जाती है, जहाँ पर जाने के बाद वो बताती है कि मैं आपकी असिस्टेंट मिरेन हूँ। ये नाम सुनते ही वो जैसे उसकी तरफ देखने लगता है तो देखते का देखता रह जाता है और उसकी तरफ आकर उसको स्मेल कर रहा होता है कि इसके अंदर से कैसी स्मेल आ रही है। तो बताने लगता है कि उस दिन जब तुम आई थी तो तुम्हारे अंदर से ट्रैफिक की और खाने पीने की बहुत सी चीजों की स्मेल आ रही थी, पर आज तो ऐसा नहीं है, बल्कि आज तो तुम डिलीशियस लग रही हो। ये सुनते ही वो तो गिरने वाली होती है तो भी उसे पकड़ लेता है और फिर से उसे जब स्मेल कर रहा होता है तो कहता है कि आज तुम्हारे पास से एप्पल पाई की स्मेल आ रही है। ये सुनकर तो वो बिल्कुल शॉक हो जाती है और फिर भी उसे काम देते हुए कहने लगता है कि आज का तुम्हारा पहला काम ये है कि तुम मेरे लिए चॉकलेट टी बना कर लेकर आओगी। ये सुनते ही वो चॉकलेट टी बनाने के लिए जाती तो है, पर फिर से इसके ऑफिस में आती है तो वे कहता है कि तुम तो मुझसे पूछ कर भी नहीं गई थी कि तुमने कैसे बनानी है, पर उस फाइल में लिखा हुआ था जो मैंने तुम्हें दी थी। तो वह कहती है कि जी मुझे पता है और जैसी आपको चाहिए उसके लिए आपको वेट करना होगा। वो कहता है कि मैं वेट क्यों करूं, इस बात पर गुस्सा करने लगता है। तो मीरन कहती है कि मुझे पता है कि आप कॉफी पीते होगे, पर आपको वैसी कॉफी नहीं मिलती होगी जैसी आप चाहते हो और मैं बिल्कुल वैसी बना कर दूंगी, पर उसके लिए वेट करना होगा क्योंकि उस कॉफी को बनने में टाइम लगता है। ये कहकर वहाँ से चली जाती। बेचारा वी भी कुछ नहीं बोल पाता उसे और ये कह देता है कि अगर तुमने अच्छी ना बनाई तो तुम्हें अभी के अभी फायर कर दूंगा। अब वो भी मार्केट से चीजें लेने के बाद जब वापिस आ रही होती है तो चेनॉन और उसके असिस्टेंट देख रही होती है कि ये कितना टाइम यहाँ पर निकाल लेगी। पर चेनॉन कहता है कि मुझे यकीन है देखना ये वी को कितने अच्छे से हैंडल करती। अब मीरिन भी कॉफी का काम स्टार्ट कर देती है। चॉकलेट्स वगैरह डालने के बाद उसके सामने लाकर कॉफी रखती है। अब जब ये कॉफी को देखता है तो उसको देखता रह जाता और पकड़कर उसकी स्मेल भी करता है। ऐसे लग रहा होता है कि वो कॉफी को देखकर बहुत ज्यादा शौक है कि इसने इतनी अच्छी कैसे बना ली और टेस्ट करने के बाद तो और भी ज्यादा शौक हो जाता है। पर मीरन तो वहाँ से भागने लगती क्योंकि उसे लग रहा होता है कि वी उसको निकालने वाला है। पर वी जब उसको पीछे से आवाज देकर रोकता है तो वो बहुत डर जाती है। और एक एक्स्ट्रा सीन में ये भी दिखाया जाता है कि वी की मॉम भी उसके लिए सेम ऐसी कॉफी बनाया करती थी। वी दिखाया जाता है जो एक जगह पर बैठकर अपनी मॉम को याद करते हुए रो रहा होता है तो उसके पास चेनॉन आता है और आकर अपनी आइसक्रीम शेयर कर रहा होता है। कहने लगता है कि हम हर चीज शेयर करेंगे, तो मेरी मामा को भी अपनी मामा समझ लेना, मैं अपनी मामा को भी तुम्हारे साथ शेयर करने के लिए तैयार हूँ, जैसे मैं हमेशा तुम्हारे साथ हर चीज शेयर करता हूँ। इस बात से भी खुश हो जाता है, उसके साथ बैठकर चॉकलेट खाने लगता है। प्रेजेंट वाला वी जो कॉफी को पिए जा रहा होता है और मीरन उसको देख देख कर खुश हो रही होती है कि मतलब इसको पसंद आ गई, पर वो उसको स्माइल करते हुए देख लेता है और जल्दी से उसके पास जाकर पूछने लगता है कि तुम्हें ये कैसे बनानी आती है, तुमने ये कहाँ से सीखी? तो वो कहते कि क्या मतलब, मुझे आती थी, कहाँ से सीखने की जरूरत पड़नी थी। पर वो कहने लगता है कि नहीं, नहीं ऐसा नहीं हो सकता, तुम मुझे बताओ तुमने कहाँ से सीखी है। वो कहती है कि बस मुझे आती थी और मैंने बना ली। पर वी को तो यकीन ही नहीं आ रहा होता। कहने लगता है कि तुमने बोला था कि ठीक है यहाँ पर चीजें भी नहीं है तो तुम्हें लेने जाना पड़ा, पर तुम्हें ये कैसे पता था कि इस टीम में ये वाली चीजों की जरूरत है। इस तरह उस पर क्वेश्चनिंग पर क्वेश्चनिंग किया जा रहा होता है और ये भी बताता है कि मैं कौन कौन से कंट्रीज में होकर आया जहाँ पर हॉट चॉकलेट बहुत फेमस थी, पर वहाँ की भी ये वाली हॉट चॉकलेट नहीं थी। किसी को नहीं आती तो तुम्हें कैसे आ सकती है, मैंने इतनी ज्यादा सेक्रेटरीज रखी पर किसी को भी नहीं आती थी। तुम ये को जिसको आती है तो वो भी कह देती कि मेरी मॉम ने सिखाई थी, अब मुझे नहीं पता कि मॉम ने कहाँ से सीखी, और अगर मैं ही सिर्फ बना सकती तो इसका मतलब मुझे ये रेसिपी किसी को भी नहीं बतानी चाहिए, मैं क्यों बताऊं, मेरी जॉब चली जाएगी, इसी के सहारे तो मेरी जॉब रहेगी ना। पापा कहने लगता है कि तुम्हें ये सारे स्टाफ को सिखानी होगी। पापा कहते हैं कि मैं क्यों सिखाऊं, मुझे नहीं सिखानी। तो वो भी कहता है कि एक और कॉफी बना कर लेकर आओ, बिल्कुल सेम ऐसी होनी चाहिए क्योंकि ये तुम्हारी लक से भी बन सकती है, अगर ऐसी ना हुई तो मैं तुम्हें फायर कर दूंगा। अब फायर वाली धमकी सुनने के बाद फिर से मिरन बनाने के लिए तो चली जाती है, पर जब जा रही होती तो आगे से चेनॉन मिल जाता है। चेनॉन उससे पूछने लगता है कि क्या हुआ, तो वो सारी बात उसे बता देती है। तो चेनॉन उसकी बात को सुनने के बाद जो उसके साथ दो लोग होते हैं उनसे मिलवाने लगता है। एक का नाम सुनकर वो कहने लगती है कि ये तुम्हारा जापानीज नेम है ना, और इसका मतलब पैकनिक कैट है ना। ये कहकर वो हंसने लगती है और वो भी आगे से छोटी स्माइल दे देता है। अब इसके बाद तो वो अपना काम करने के चली गई थी और चेनॉन भी वी के ऑफिस में जाता है। वी को तो लग रहा होता है कि वापिस मिरन आ गई होगी, पर चेनॉन की आवाज सुनकर वो जल्दी से खड़ा हो जाता, पूछने लगता है कि ये कौन लोग है, तो वो लोगों से मिलवाता और उसका नाम सुनकर ये भी वही सेम बात करता है कि तुम्हारा जापानीज नेम है, और उससे आगे कैट वाली बात भी बोलता है। अब ये सुनकर वो लड़का कहने लगता है कि आपके सिस्टर ने भी यही बात बोली थी। ये सुनकर तो उसके दांत वैसे के वैसे अंदर चले जाते हैं और उनसे काम के बारे में बात कर रहा होता है। काम के बारे में बात करने के बाद उन लोगों को जैसे यहाँ से भेजता है तो वो लोग उसके ऑफिस के बाहर आने के बाद उसके बारे में बुराइयां कर रहे होते हैं कि वो कैसा इंसान है। उसकी सारी बातें मेरन भी सुन लेती है। वो तो इसको देखकर शौक हो जाते हैं और परेशान भी हो जाते हैं कि ये वहाँ पर जाकर क्या बोलेगी, पर मीरन उन्हें स्माइल करके दिखा देती है और कुछ भी नहीं कहती। और इधर वी जो मीरन के लिए प्लानिंग बना रहा होता है कि मैं उसको एक फील्ड वाली ट्रिप पर लेकर जा रहा हूँ, वहाँ पर देखूंगा कि ये हर चीज को कैसे हैंडल करती है। इतने में वहाँ पर मीरन आ जाती है जो उसके लिए कॉफी बना कर ले आई थी और उसको देखकर चेनॉन भी कहने लगता है कि मैं इसको ड्रेसिंग करवा कर ले आऊंगा, इसके लिए न्यू ड्रेस ले आऊंगा, पर वो उसे मना कर देता है कि मैं खुद जाऊंगा इसका ड्रेस करने के लिए। तो मीरन पूछने लगती है कि क्या बात है, मुझे कहाँ पर लेकर जाया जा रहा है। तो वो बता देता है कि तुमने ये सारी फाइल याद करी, ये गेस्ट लिस्ट है और तुम मेरे साथ पार्टी पर जा रही हो। ये सुनकर तो वो फौरन से मना कर देती कि मैं पहले कभी पार्टी पे नहीं गई तो मैं आपके साथ पार्टी पर कैसे जा सकती हूँ। पर वे भी कहता है कि अगर तुम मेरे साथ ना गई तो इस कंपनी से भी जाओगी। ये सुनकर उसे मानना पड़ता है। अब कॉफी देने के बावजूद जैसे वहाँ से चली जाती है तो इन दोनों की आपस में कॉफी को लेकर लड़ाई स्टार्ट हो जाती है। चेनॉन कहता है कि मुझे भी तो टेस्ट करवाओ, पर वे तो उसको कॉफी टेस्ट ही नहीं करवा रहा होता। कहने लगता है कि अगर तुमने बनवानी है तो खुद बनवा लो ना, मेरे पीछे क्यों पड़ गए हो। और मीरन जो बाहर आकर अपना रेस्ट कर रही होती है तो उसके सामने से ही चनौन और वी की शर्ट्स जा रही होती है। देखकर भी वो पूछे वाली होती है तो अंदर से चनौन और वी निकल आते हैं जिनके ऊपर कॉफी गिरी हुई थी। ये देखकर वो उससे पहले कुछ पूछती पर वो लोग तो वहीं पर अपनी शर्ट उतार कर चेंज करने लगते हैं। ये देखकर वो उन्हें देख तो रही होती है पर समझ नहीं आ रहा होता कि मैं क्या करूं कि ये दोनों क्या पागल हो गए, मेरे सामने अपनी शर्ट्स को उतार कर दूसरी शर्ट्स पहन रहे हैं और बोलने लगते हैं कि ये तुम लोग क्या कर रहे हो। तो वो दोनों कहते हैं कि तुम तो काफी लकी हो कि हमने तुम्हारे सामने शर्ट चेंज की, क्योंकि हमें तो तुम्हारा भूल ही गया था कि तुम भी यहाँ पर हो। तो ये भी आगे से कहने लगते हैं कि अभी तो कर लिया पर आइंदा से कभी भी मत करना, ये गलत बात होती है, तुम लोगों को मुझसे सॉरी करनी चाहिए। अब दोनों इससे सॉरी कर लेते हैं पर वी ने तो अभी भी शर्ट नहीं लगाई थी। शर्ट के बटन बंद करने के बाद वो उससे कहने लगता है कि अभी मैं तुम्हें लेकर जा रहा हूँ, तुम्हें अगली डकलिंग से सामान बना दूंगा। ये कहकर वहाँ से जाने लगता है पर इसको समझ नहीं आता कि वो क्या रिएक्ट करे। तो दोबारा से मुड़कर वो उसे कहता है कि तुमने मेरे साथ आना या नहीं आना। ये सुनते साथ ही वो वी के पीछे पीछे भागने लगती है। अब वी जो इसके लिए पार्टी का ड्रेस सेलेक्ट करने के लिए आ गया था और ये भी बैठकर ड्रेस को देख रही होती है तो एक एक करके वो उसको पहना कर भी देख रहा होता है पर कोई भी उसे पसंद नहीं आ रहा होता। इसे में भी अपना भी एक ड्रेस सेलेक्ट कर रहा होता है और जैसे ही वो अपने वाला ड्रेस पहनकर देख रहा होता है तभी पीछे से मिरिन भी आ जाती है। मिरिन को देखकर वो देखते का देखता रह जाता है उसकी तरफ जाते हुए उसके फेस पर भी हाथ लगा रहा होता है। अब इसका फेस तो नजर नहीं आ रहा होता पर ये चीजों के क्लोज जाकर चीजों को देखता है और इसके भी क्लोज जाकर ये अंदाजा लगाता है कि इसको मैथनी के इयरिंग्स पहनने चाहिए, उन्हीं की कलेक्शन मंगवाता है। अब पार्टी का सीन दिखाया जाता है जहाँ पर सभी लोग आए हुए थे। वी भी मिरिन के साथ आ रहा होता है और उसको रास्ते में ये भी बताता है कि हमें उस पार्टी में तो जाना और, और इन्वेस्टर भी ढूंढना अपनी कंपनी के लिए, इसीलिए मैं तुम्हें साथ में लेकर जा रहा हूँ ताकि तुम अच्छे से हर चीज को हैंडल कर पाओ। ये सब कहते हुए वो पार्टी में पहुंच जाता है जहाँ पर पहुंचने के बाद वो सबसे पहले स्टेज पर जाकर सबके सामने स्पीच करता है। वहाँ पर एक लड़की बोलती है कि तुम बहुत अच्छा काम करते हो। अब इसको तो पता नहीं लग रहा होता है कि किसने बोला है, तो उसको याद आता है कि ये काम तो मैंने मीरन को दिया हुआ है कि तुमने लोगों के बारे में मुझे बताना है। तब इसने यही क्वेश्चन किया था कि क्या तुम्हें लोगों के फेस याद नहीं रहते, तो इसने कहा था कि जो तुम्हारा काम है बस तुम वही करो। तो मीरन भी अपना काम करने के लिए आ जाती है और आकर बता देती है कि ये मिस तनाया है जिन्होंने आपको ऐसा बोला। तो ये भी इसकी बात सुनने के बाद मिस तनाया से कहता है कि thanks, आपने मुझे इतना कम्प्लीमेंट दिया। और स्पीच की एंड होने के बाद वी जब खड़ा होता है तो उसके पास फिर से तनाया आ रही होती है। देखकर मीरन बताने तो चाहती थी कि ये कौन आ रही है, पर उससे पहले ही तनाया उसके पास पहुंच जाती है, उसको साइड में करके वी के पास खड़ी हो गई थी, यहाँ तक कि वी का बाजू भी पकड़ लिया था और उससे कहने लगती है कि तुम कब तक मुझे मिस तनाया कहते रहोगे, तनाया भी तो कह सकते हो ना। और फिर उसे और भी ज्यादा फ्री होने की ट्राई कर रही होती है कि मैं तुमसे मिलना चाहती हूँ, कुछ काम वगैरह है तुमसे, पर वो तो उसे मना कर देता है कि आप मेरी असिस्टेंट मीरन से बात कर सकते हो, उससे कॉन्टेक्ट कर सकती है, अगर मेरे पास टाइम हुआ तो ये आपको बता देगी कि मेरे शेड्यूल में टाइम है, अगर ना हुआ तो मैं आपसे नहीं मिल सकता। पर वो कहती है कि अपॉर्चुनिटी तो खुद बनानी होती है ना, तो तुम सैटरडे वाले दिन इतने बजे आ जाना, मुझे तुमसे बिजनेस की बात करनी है। पर वी तो उसे ये कह देता है कि तुम्हारी परफ्यूम की स्मेल से मुझे अजीब फील हो रहा है, ये कहकर वहाँ से चला जाता है। अब उसकी बात से तो तनाया भी शौक होगी, तो उसके बाद चेनॉल भी उसको सेम यही बात कहता है। ये सुनकर तो मीरन को हंसी आ जाती है, वो भी मीरन को हंसते हुए देख लेते और कहने लगती है कि तुम अपना काम ये कैसे कर रही हो और कल वी को बता देना कि उसने मुझसे मिलने के लिए आना है। तो वह कहती है कि मैं उनका शेड्यूल देखकर आपको बता दूंगी। पर आगे से तनाया भी वैसी थी, वो कहती है कि मुझे शेड्यूल देखकर नहीं बताना बल्कि शेड्यूल में जगह बनानी है, चाहे जो भी काम तुम्हें रीशेड्यूल क्यों ना करने पड़े, मुझे उससे बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट बात करनी। ये कहकर वहाँ से चली जाती है। उसके जाने के बाद ये सोची होती है कि वो क्या यूनिकॉर्न बनना चाहती है, क्योंकि वी की कंपनी का नाम यूनिकॉर्न था। पर पीछे से Ewes आकर उसे कहने लगते हैं कि यूनिकॉर्न्स के हॉर्न्स के अलावा कोई और भी हॉर्न्स होते हैं। ये बात कहकर वो भी मीरन के साथ हंसने लगती है। मीरन कहती है कि क्या तुम्हें भी तनाया नहीं पसंद, मुझे तो बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगी। वो कहती है कि नेक्स्ट टाइम जब तुम मुझसे मिलोगी ना तो तुम मुझसे ये वाला क्वेश्चन नहीं करोगी, और मैं तुम्हें ये बात बता दूं कि उसने बिजनेस के बारे में कोई भी बात नहीं करनी क्योंकि उसकी फैमिली बहुत ही ज्यादा रिच है, तो उसको अपनी अगली नस्लों के लिए कमाने की कोई जरूरत नहीं है। और वी के ग्रैंडपा दिखाए जाते जो लोगों से बात कर रहे होते, उनके जाने के बाद चेनॉन की माम उनके पास आ जाते और वी के बारे में बातें बता रही होती कि सारा बर्डन उसने चेनॉन पे डाला हुआ है। चेनॉन पूरी पूरी रात उसके दिए हुए काम करता है, पर आगे से ग्रैंडपा भी कहने लगते हैं कि ऐसी कोई बात नहीं होगी, उसका अलग काम है उसका अलग काम है, दोनों बस अपना अपना काम करते, इसलिए दोनों को आपस में मिलाने की जरूरत नहीं है। ये कहकर ग्रैंडपा वहाँ से चले जाते हैं। उनके जाने के बाद चेनॉन की मॉम के पास तनाया आ जाती है। तनाया का मुंह लटका देखकर वो पूछ लेती है कि क्या तुम्हें वी ने मना कर दिया? तो वो कहती है कि हाँ, वो तो किसी के हाथ ही नहीं आता। तो कहती है कि अगर वी ने तुम्हें मना कर दिया तो तुम चेनॉन से भी तो बिजनेस की एडवाइस ले सकते हो ना, क्योंकि वो भी कल को अपना बिजनेस बना लेगा इलादा और उसका काम सबसे ज्यादा अच्छा चलेगा। ये सुनकर तो तनाया भी कहती कि चलो ठीक है। और ग्रैंडपा जो कुछ लोगों से बात कर रहे होते तो वहाँ से चेनॉन गुजरा होता है। चेनॉन को बुलाकर वो उसे पूछ ही लेते कि क्या तुम ज्यादा काम कर रहे हो, क्या तुम पर वी का भी बर्डन होता है? तो वो कहता है कि नहीं नहीं ग्रैंडपा ऐसी कोई बात नहीं है। तो वो कहने लगता है कि तुम्हारी मॉम ऐसा कह रही थी, पर वो बताता है कि मॉम को मेरी ज्यादा फिक्र होती है ना इसलिए। तो ग्रैंडपा कहते हैं कि मुझे भी सेम यही आस की उम्मीद थी तुमसे, इंसान को इस उम्र में ज्यादा ही काम करना चाहिए, आगे जाकर तो आपसे काम नहीं होता, पर तुम ज्यादा काम भी मत करना। और इधर वी दिखाया जाता है जो लोगों से छुप कर खड़ा होता है क्योंकि उसकी मिरन तो गायब हो गई थी। मिरन भी उसको ढूंढते ढूंढते यहाँ तक आ जाते, पूछने लगते है कि आप यहाँ पर क्या कर रहे हो? तो वो कहता है कि तुम्हें बोला था ना कि तुमने हर टाइम मेरे साथ रहना है, तुम कहाँ पर चली गई थी? तो बताते हैं कि जो तुम पीछे पटाखा मेरे पास छोड़कर आए थे ना, मैं उसको संभाल रही थी। ये सुनकर वो चुप हो जाता है, कहने लगता है कि मुझे उसके साथ कोई भी बात नहीं करनी, ना ही उसके साथ कोई बिजनेस की बात करने के लिए जाना है, तो मुझे उससे दूर ही रखना, तुमने बस मेरे शेड्यूल के बारे में उसे नहीं बताना। तो वह कहती है कि चलो ठीक है, अब क्या हम बाहर चले? तो वह कहते हैं कि चलो ठीक है अब चलते हैं। पर मीरा कहती है कि उससे पहले स्माइल करनी होगी, तो वो हल्की सी स्माइल करके उसे दिखाता दोबारा से अपनी स्माइल को छुपा लेता है, सीरियस फेस लेकर बाहर चला जाता है। अब बाहर जाने के बाद मीरन उसको एक लड़की के बारे में बता रही होती है कि वो हमारी इन्वेस्टर है मिथावी। अब ये भी जाकर मिथावी को हाय हेलो करता है। मिथावी उनसे उनके प्रोजेक्ट्स के बारे में पूछे होते तो चेनॉन बताता है कि एक प्रोजेक्ट तो वो है जो आप हमारे प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट कर रही है और दूसरे वाला कीप अप है। तो मिथावी कहने लगते हैं कि सुनने में तो काफी इंटरेस्टिंग लग रहा है, इसके बारे में बताओ। तो चेनॉन बताने वाला होता है पर वी उसे रोक लेता है, कहने लगता है कि आपको मेरी सेक्रेटरी मिरन बताएगी। अब मिरन भी उनसे ग्रीटिंग करने के बाद उनको बताने लगती है कि इस प्रोजेक्ट में क्या क्या है और उसके काफी फायदे भी बताती है। अब ये लोग उसको बाहर तक छोड़ने के लिए भी आते हैं और वो इनके काम में इन्वेस्ट करने के लिए भी तैयार थे और यहाँ तक कि मिरन की भी तारीफ करते हैं कि ये तो बहुत ही ज्यादा टैलेंटेड लड़की है और स्मार्ट भी, उसके इयरिंग्स की भी तारीफ करते हैं। पर वो तो कहने लगते हैं कि ये तो बहुत ही ज्यादा हैवी है, अगर ये मुझे दूसरे ब्रांड के ले देते तो वो बहुत ज्यादा हल्के से होते, इतने भारी ना पहनने पड़ते। अब इसको इस बात का तो पता नहीं होता कि ये जिस इयरिंग की बात कर रही है वो किसी और के नहीं है बल्कि इसकी सिस्टर के हैं, क्योंकि वही इन इयरिंग्स को डिजाइन करती थी। अब सुनकर तो उसका गुस्सा आ जाता है और वो कहने लगते हैं कि तुम्हें तो ब्रांड्स के बारे में पता ही नहीं है, तो तुम्हें अच्छे से और कलेक्शन देखनी चाहिए। अब उनकी बात सुनकर उसको याद आ जाता है कि वी ने मुझे किसी और के नहीं बल्कि मैथरीन के ही इयरिंग्स लेकर दिए थे, ये बात मैं कैसे भूल सकती हूँ, और ये उनकी सिस्टर है। ये सुनकर तो उसे पता लग चुका था कि अब तो उसकी खैर नहीं, इसलिए उनके जाने के बाद उसे सॉरी करने लगता है। पर वी तो उसको सेपरेट में लेकर जाकर बहुत ज्यादा डांट रहा होता है। चनोन उसे रोकता भी है कि उसने बहुत ज्यादा अच्छा काम किया है, तुम्हें इस तरह इसको डांटना नहीं चाहिए। पर वह कहता है कि कल किसने देखा, इसलिए कल तो ये आएगी नहीं, मतलब वी ने तो इसको फायर कर दिया था। और कहने लगता है कि तुम्हें तो ब्रांड्स के बारे में भी नहीं पता। तो वह कहते हैं कि मेरी पुअर फैमिली को फिर से अंदर लेकर आया जा रहा है ना, कि मुझे ब्रांड्स के बारे में कुछ भी नहीं पता। तो उसकी बातों से उसकी डांट से रोते हुए मीरन तो वहाँ से चली जाती है। चनौन कहने लगता है कि अगर तुमने इसको फायर कर दिया तो मैं तुम्हारे लिए न्यू असिस्टेंट नहीं ढूंढूंगा, वो तुम खुद ढूंढोगे। ये कहकर चेनौन भी वहाँ से चला जाता है। उसके जाने के बाद वी को एहसास होता है कि उसने बहुत ज्यादा गलत बोल दिया, उसको इस तरह बात नहीं करनी चाहिए थी। पर यह भी पछता रहा होता है कि इसको हर चीज बाद में क्यों याद आती है। अब चेनौन जो बाहर जाकर उसको ढूंढ रहा होता है, आवाजें दे रहा होता है, पर कहीं पर भी उसे मीरन नजर नहीं आ रही होती। पर मीरन तो पैदल चलते हुए खुद ही जा रही होती है और कहने लगती है कि मैं अपनी मामा ग्रैंडमा को क्या जवाब दूंगी कि मेरे साथ क्या हुआ और मैंने कितनी बड़ी गलती कर दी। ये सब सोच सोच कर रो रही होती है। अब वी भी जो वहाँ से जाने लगता है तो उसको हो तो रहा होता है कि मीरन कहाँ पर होगी, पर अपनी कार ड्राइव करके जा रहा होता है। और इधर चेनौन भी उसको ढूंढ रहा था और वी को जाते जाते मीरन नजर आ जाती है। उसे देखकर कार वहीं पर रोक लेता और सोचा होता है कि ये यहाँ पर क्या खुदकुशी करने वाली है। ये सोच कर उसकी तरफ भागता है, पर आगे से पता लगता है कि वो तो इसको बुरा भला कह रही थी, बहुत ही वी को बातें सुना रही होती। वी की तो ये सुनकर हालत खराब हो जाती कि ये क्या कर रही है और मैंने क्या समझा था। वो उसे हर वो एनिमल कहती है जो जहरीला होता है। आगे भी कुछ कहने वाली होती है तो वी कहता है कि आगे क्या। वी की आवाज सुनकर शौक हो जाती है और वी को देखने के बाद तो गिरने वाली होती, जल्दी से जाकर वी उसे पकड़ लेता है। आवाज से गुजरते हुए चेनौन भी उन्हें देख लेता और मीरन को आवाज देता है। मीरन को आवाज देते हुए उसके पास आता है। अब उसने मीरन को मीरन के नेम से बुलाया था, जबकि वी तो उसको उसके दूसरे नेम से बुलाता था, उसको तो मीरन का नेम भी नहीं पता था। तो वो चेनौन से पूछने लगता है कि तुम्हारा इससे क्या ताल्लुक है जो तुम इसको मीरन कह रहे हो। अब दोनों शौक होते हैं कि हम इसको क्या बताएं। वी की मॉम दिखाई जाती है जो दोबारा से अम्यूजमेंट पार्क में आती है। वहाँ पर आने के बाद अपने बेटे को याद कर करके रो रही होती है और उसे भी ढूंढ रही होती है कि वो कहाँ पर होगा। एक बच्ची उसके पास आती है और वो कोई और बच्ची नहीं होती बल्कि मीरन होती है और आकर कैंडी दे रही होती है कि आप इसको खाने के बाद ठीक हो जाएंगी। पर उनको तो मीरन में अपना बेटा नजर आ रहा होता है और और भी ज्यादा रोने लगती है। ये देखकर मीरन की मम्मी वहाँ पर आ जाते पूछने लगती है कि बेटा ये कौन है और तुम यहाँ पर क्या कर रही हो। पर उन्हें रोते हुए देखकर पूछने लगती है कि आपको क्या हुआ है। आगे से वी की मॉम तो कुछ बोल ही नहीं पा रही होती। वहाँ की कुछ सिक्योरिटी वगैरह भी आ जाती, पूछी होती है कि आपका क्या गुम गया, आप बताएं तो सही। पर वो आगे से कुछ भी नहीं बोल पा रही होती। ये तो था एक्स्ट्रा सीन। और दोबारा से वी दिखाया जाता है जिसको मीरन का रियल नेम पता लग चुका था। अब चेनौन दोबारा से जब मीरन को बुला रहा होता है कि तुम मेरे साथ चलो, ये तुम्हें फाइन नहीं करेगा। पर वो उससे पहले पूछता है कि ये बताओ कि इसका नेम मीरन कहाँ से आया। तो मीरन यहाँ पर बोल देती है कि ये मेरा निकनेम है। पर वी को कुछ समझ में नहीं आ रहा होता। वो कहने लगता है कि ऐसा निकनेम तुम्हारा नहीं हो सकता क्योंकि तुम्हारे नेम से ये निकनेम बनता ही नहीं है। पर फिर भी उनके कहने की वजह से वी मान तो लेता है और चेनौन वी की बात सुने बगैर उसको काफी ज्यादा डांटने लगता है। कहने लगता है कि अगर तुम इसको फायर करना चाहते हो ना तो फायर करो, मैं इसे फिर भी रखूंगा, तुम्हें अपने लिए एक न्यू सेक्रेटरी खुद ढूंढ ली होगी। अब ये तो ये सुनकर हो जाता है, कहने लगता है कि तुम इस लड़की के लिए मुझे ऐसे बोलोगे और इस तरह की बात सुनोगे, तुम मेरे कजन हो और ये तुम्हारी क्या लगती है और ये मेरी सेक्रेटरी है तो मेरे पास रहेगी। तो वह कहता है कि हर इंसान तुम्हारा मोहताज नहीं है, वो तुम्हारे पास क्यों रहेगी। ये कहकर मीरन को वहाँ से लेकर जा रहा होता है, पर वी कहाँ जाने देने वाला था, वो भी मीरन को दूसरे हाथ से उसे पकड़ लेता है। दोनों मीरन को खींच होते ये देखकर मीरन तो तंग आ गई थी, चीख मारकर अपने आप को छुड़वा लेती है और उन लोगों से कहने लगती है कि एक्सक्यूज मी, तुम दोनों आपस में ये मामला क्यों नहीं सॉल्व कर लेते, मुझे अंदर क्यों लेकर आ रहे हो? अगर तुम लोगों ने मेरे लिए लड़ना ही है तो मेरी स्किल्स पर लड़ो ना, इस तरह बगैर वजह के लड़ क्यों रहे हो? अगर तुम लोग मुझे कहोगे कि मैं चली जाऊँ तो मैं चली भी जाऊंगी, मुझे कोई मसला नहीं है, कम से कम आप लोगों में लड़ाई तो नहीं होगी ना। और मुझे पता है कि मैंने बहुत बड़ी गलती की और मुझे माफ करना बहुत मुश्किल है, इसलिए मुझे यहाँ से चले जाना चाहिए कहकर मीरन वहाँ से जा रही होती है। पर चैनोन उसको जाते हुए देखकर वी से कहने लगता है कि तो पता नहीं अपने बच्चों वाली हरकतें कब छोड़ोगे। ये कहने के बाद मीरन को आवाजें देकर रोक रहा होता है, उसे जाकर कहता है कि मैं तुम्हें छोड़ा होता तुम्हारे घर तक, पर वो कहने लगती है कि नहीं मैं खुद चली जाऊंगी। पर चैनोन कहता है कि इस टाइम पर तुम्हें कोई भी टैक्सी नहीं मिलेगी, इसलिए मैं तुम्हें छोड़ आता हूँ। मीरन कहने लगती है कि मैं उनसे सॉरी करना चाहती हूँ, पर चैनोन कहता है कि अब लेट हो गई हो और देखो तुमने ड्रेस कैसा पहना, तो इसलिए मैं ही तुम्हें छोड़ आता हूँ। ये बात सुनने के बाद मीरन मान जाती है कि मैं आपके साथ ही चली जाती हूँ। अब चैनोन उसको घर तक छोड़ने के लिए आता है और जैसे ही मीरन उसकी कार से निकलने लगती है तो चैनोन उसे सॉरी करता है कि हम दोनों में लड़ाई हो रही थी, पर मैं और वे बिल्कुल भी तुम्हें अनकंफर्टेबल फील नहीं करवाना चाहते थे, बस किसी न किसी तरह तुम लड़ाई में आ गई। मैं उसका बड़ा कजन और वो मुझसे छोटा है, मैं कंपनी की इंपॉर्टेंट चीजें संभालता और वो कंपनी को संभालता और समझता है कि बहुत ऊंचा है, पर मुझे ये पता है कि हम दोनों बस इडियट्स हैं, हम कहीं पर भी लड़ना स्टार्ट हो जाते हैं। ये सारी बातें सुनने के बाद मीरन कहती है कि मुझे लगता है कि आप दोनों काफी ज्यादा सीरियस लड़ाई वगैरह कर लेते हो, पर जहाँ तक मैंने आप दोनों की लड़ाई सुनी है मुझे तो लगता है कि वी आपके इर्द गिर्द घूमता है, क्योंकि वो सुबह में उठता है तो आपको कॉल करता है और अगर लंच में कोई काम होता है तो आपको कॉल करता है और उसके बाद वो कोई चीज डिसाइड करता है तो आपकी अप्रूवल का वेट करता है। ये बात सुनने के बाद चैनोन भी सोच में डल जाता है कि हाँ ये बात तो सच है। तो मीरन कहती है आप जाकर रेस्ट करो और वी भी ठीक हो जाएगा और मेरे बारे में भी फिक्र करने की जरूरत नहीं है, मैं अपना ख्याल रख लूंगी और जितना कुछ आपने मुझे सिखा दिया उससे मैंने बहुत कुछ सीखा है, अब बहुत ही ज्यादा अमेजिंग हो। ये कहने के बाद उसकी कार से निकल जाते है और चैनोन भी वहाँ से खुश होकर चला जाता है। अब मीरन जो अपने घर के सामने खड़े होकर सोची होती है कि उसने क्या क्या बोल दिया था वी को, पर उसे ऐसा नहीं करना चाहिए था, अब क्या होगा, वो उसे कैसे माफ करेगा। अब इन्हीं बातों को सोचने के बाद अपने घर में चली जाती है और चैनोन दिखाया जाता है जो घर पर पहुंचता तो पहले से उसके घर पर आकर वी बैठा होता है। वी को वो देखकर पूछने लगता है कि तुम मेरे घर पर क्यों आकर बैठे हुए, तुम्हें तो जाकर रेस्ट करनी चाहिए घर पर। पर वो उसे कहता है कि एक बात मुझे बहुत ही ज्यादा परेशान कर रही है कि तुम सच में मीरन की वजह से मुझसे नाराज हो और उसने तो हमारा इतना बड़ा नुकसान करवा दिया। मिथावी हमारी कंपनी में इन्वेस्ट करने के लिए तैयार नहीं है और ये सब उसी की वजह से हुआ, उसने बहुत बड़ी गलती की है इस बार। पर चेनॉन कहने लगता है कि ऐसा कुछ भी नहीं, उसने कोई गलती नहीं की, तुम भी बहुत बड़ी गलतियां करते आए हो, क्या तुम्हें मैंने ठीक नहीं किया तो उसको भी तो हम ठीक कर देंगे ना, एक गलती की वजह से किसी को ऐसे निकाला थोड़ी ना जा सकता है। पर वे कहने लगता है कि उसका कंपैरिजन मेरे साथ क्यों किया। तो चेनॉन इस बात पे कहता है कि क्यों ना करूं, तुम तो इसका मतलब मुझे भी एक दिन फायर कर सकते हो ना, अगर मैं एक छोटी सी गलती करूंगा चाहे वो बड़ी गलती क्यों ना हो। तो वह कहता है कि मैं ऐसा क्यों करूंगा, मैं एक न्यू एम्प्लॉय मीरन की बात कर रहा हूँ जिसका नाम मीरन है। तो चेनॉन कहता है कि एटलीस्ट वो तुम्हारे लिए वही वाली हॉट चॉकलेट कॉफी तो बना देती है ना जैसी तुम्हारी मॉम बनाया करती थी, इसी बात से खुश हो जाओ, तुम्हारी माँ तो तुम्हें यहाँ पर छोड़ के चली गई ना। तो वे कहता है कि ओए मेरी मॉम अंदर से कहाँ से आ गई, तो मेरी मॉम को बार बार अंदर क्यों लेकर आ रहे हो।
अब भी वी ये बात ही कर रहा होता है तो इतने में वहाँ पर चेनॉन की मॉम आ जाती जो कहने लगती है कि वी तो मेरे बेटे पर आकर इतनी रात में क्यों बोल रहे हो, उसे रेस्ट करने का टाइम भी दोगे या नहीं। पर चेनॉन कहने लगता है कि मॉम आप चले जाएं, बस ये भी पाँच मिनट में यहाँ से जाने वाला है। पर उसकी मॉम कहाँ पर जाने वाली थी वो भी कहने लगती है कि तुम्हें मेरा फेस तो नजर आता नहीं होगा, पर मैं तुम्हें ये बता दूं मैं तुम पर बहुत ज्यादा गुस्सा हूँ, तुम्हें बिल्कुल भी मैनर्स नहीं है, पर तुम्हें मैनर्स आते भी कहाँ से, तुम्हारी मॉम तो तुम्हें छोड़कर चली गई ना। ये बात सुनकर चेनॉन अपनी मॉम को चुप करवा रहा होता है। वी से कहने लगता है कि हम इस बारे में कल बात करेंगे। यही कहने के बाद चेनॉन अपनी मॉम को वहाँ से लेकर चला जाता है। चेनॉन जब अपने रूम में आकर बैठा होता है तो उसकी मॉम दोबारा से उसके पास आ जाती है और आकर यही बात करने लगती है कि मुझे पता लगा कि उसकी सेक्रेटरी ने कुछ किया है और अच्छा ही हुआ उसके साथ, और अगर तुम्हें वो सेक्रेटरी इतनी अच्छी लगती है ना तो तुम उसको अपने लिए बचा कर रखो, क्योंकि वो तुम्हारी बात मानेगी अगर तुम अच्छे रहोगे उसके साथ, और हमें वी के बारे में बातें बताती रहेगी अगर वो वी के पास काम करती है। चेनॉन कहते हैं कि मॉम आप किस बारे में बात कर रही हैं, तो उसकी मॉम कहती है कि हमें भी अपनी एक कंपनी बनानी चाहिए जहाँ पर मैथीना भी तुम्हारी कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहती है। उससे मैंने बात की कि अगर तुम वी के कंपनी में सच में इन्वेस्ट करना चाहते हो तो कुछ टाइम के लिए रुक जाओ ताकि मेरा बेटा कंपनी बना लेगा और फिर तुम उसमें इन्वेस्ट कर देना। और तनाया भी वी से मिलना चाहती थी तो तनाया की फैमिली भी बहुत ही ज्यादा अमीर है, वो भी तुम्हारी कंपनी में इन्वेस्ट कर सकती है। यही सारी बातें वो चेनॉन से कर रही होती है। चेनॉन को वी की तरफ से हटाने का सोची होती है। चेनॉन भी उनकी बातों में आ तो रहा था और उसकी मॉम ये सब बातें करने के बाद वहाँ से चली जाती है। और मीरिन दिखाई जाती है जो घर पर बैठकर सोची होती है कि उसे क्या करना चाहिए। फिर उसे याद आता है कि उसे क्यों ना वी के लिए अपोलॉजी केक बनाना चाहिए। यही सोचकर केक बनाने के लिए चली जाती है। और नेक्स्ट डे कंपनी में केक लेकर आ रही होती तो आगे से एविस उसको आते हुए देख लेती है और पूछने लगती है कि क्या हुआ, तुम ठीक तो हो। तो वो बताती है कि मैंने अपोलॉजी केक बनाया है वी के लिए। पर एविस तो उसे बताती है कि अभी तक तो वी आया ही नहीं। तो वो कहती है कि आ जाएगा कुछ टाइम में। पर एविस कहती है कि अगर वो अभी तक नहीं आया तो इसका मतलब वो नहीं आएगा क्योंकि उसका आज स्किप डे होगा। ये सुनकर वो पूछती है कि क्या मतलब स्किप डे। तो एविस उसको सारी बात बताती है कि हमने उनका इस डे का नाम स्किप डे रख दिया है क्योंकि वो कभी भी गायब हो जाते, चाहे उनकी बड़ी से बड़ी मीटिंग क्यों ना हो, और किसी को पता भी नहीं होता कि वो कहाँ गए और ना ही किसी को मिलते हैं। अगर उनसे कांटेक्ट करने की कोशिश करो वो भी कांटेक्ट नहीं होता। और मीरन उसकी सारी बातें सुनने के बाद कहने लगती है कि इसका मतलब मेरा केक वेस्ट हो जाएगा, पर फिर भी मैं उसके आने का वेट करूंगी, क्या पता वो आ जाए। तो एविस कहती है कि हाँ तुम उसका वेट कर लो। अब मीरन जो उसका वेट कर रही होती है हर इंसान को आते हुए देख रही होती है कि अभी भी आ जाएगा, अभी भी आ जाएगा, पर भी नहीं आता। इतने में वहाँ पर चेनॉन जरूर आ जाता है जो आकर पूछने लगता है कि क्या तुम वी का वेट कर रही हो। तो वो बताती है कि हाँ मैं वी का वेट कर रही हूँ। तो चेनॉन बताता है कि वो अभी तक नहीं आया तो वो नहीं आएगा और ना ही उसके जाने का कुछ पता होता है कि वो कहाँ पर गया। मैंने उसको हर जगह पर जाकर चेक किया हुआ है पर वो मुझे कभी भी उन जगहों पर नहीं मिला। और फिर ये भी बताता है कि मुझे भी भूख लग गई है। अमीर कहती है कि एक सेकंड के लिए रुके और जल्दी से प्लेट और स्पून लेकर आ जाती है। उसको केक काट कर दे देती है कि आप ये खाएं और खुद के लिए भी निकाल लेती है। सबसे पहले अपना केक खुद ही टेस्ट करने के बाद कहते हैं कि जिसने भी ये बनाया वो बहुत ही अच्छी और बहुत ही प्यारी लड़की है। ये सुनकर चेनॉन उसकी बातों से स्माइल कर रहा होता है और फिर उसे कहती है कि तुम भी टेस्ट करो और तुम्हें सिर्फ तारीफ करने का हक है और कोई हक नहीं है। वो उस केक को टेस्ट करने के बाद बताता है कि ये तो बहुत ही ज्यादा अच्छा है और बहुत ही मजे से खाते हुए बता रहा होता है कि वे मुझे कहीं पर भी कभी भी नहीं मिला जब भी मैं ढूंढने के लिए उसे चाहता हूँ। और जगहों के नाम भी बताता है। मीरन जैसे ही इतनी जगहों के नाम सुनती है तो उसे पता लग जाता है कि मुझे वी कहाँ पर मिलेगा और ये कहकर जाती है कि मैं वी को ढूंढ लूंगी और वहाँ से भाग जाती है। उसके जाने के बाद चेनॉन अभी तक वहीं पर खड़ा हुआ था वहाँ पर एविस आ जाती है, जो आकर पूछने लगती है कि बॉस आप यहाँ पर क्या कर रहे हैं। अब चनोन तो उसकी आवाज सुनने के बाद बिल्कुल शौक सा हो जाता है और कहने लगता है कि केक खा रहा था और बाकी का केक मीरन तुम्हारे लिए देकर गई है, पर वो केक को एक्सेप्ट नहीं करते, कहती कि मेरे पास खाने के लिए ये है तो मेरा भी दिल नहीं है केक खाने का। अब ये सुनने के बाद चेनोन भी वहाँ से चला जाता है और मीरन दिखाई जाती जो अम्यूजमेंट पार्क में पहुंच गई थी। वहाँ पर जाने के बाद वी को ढूंढ रही होती है। वी उसे एक राइड पर बैठे हुए नजर भी आ जाता है, जो कोई और राइड नहीं होती, उसके बचपन वाली वही राइड होती है जिसके बाद उसकी माँ उसको छोड़कर ही चली गई थी। और वी अपने ख्यालों में होता है तो वहाँ पर भागते हुए मीरन आ जाती है और आकर कहने लगते हैं कि बॉस आप यहाँ पर हैं। तो वो कहते हैं कि तुमने मुझे यहाँ पर कैसे ढूंढ लिया, क्या तुमने मेरे ऊपर कोई ट्रैकर लगाया हुआ है? ये कहकर अपने आप को चेक करने लगता है, पर कोई भी ट्रैकर उसके ऊपर नहीं होता और फिर अपने आप को सेट कर लेता है कि ये मैं क्या हरकतें कर रहा था। वी जो मीरन से कहने लगता है कि मेरी राइड से उतर जाओ क्योंकि ये मेरी प्राइवेट राइड है, इसे मैंने बुक करवाया हुआ है और उसे बोल देता है कि इसे दोबारा से चला दो। पर मीरन भी कहीं पर जाने वाली नहीं थी, वो भी वहीं पर उसके सामने बैठ जाते हुए कहती है कि यहाँ पर ये तो नहीं लिखा कि एक ही इंसान बैठ सकता है, तो मैं भी इसका मतलब तुम्हारे साथ बैठकर इस राइड को ले सकती हूँ। पर उसकी बात को सुनकर वी कहने लगता है कि यहाँ पर तो मेरे होने का सिर्फ zero point zero zero one percent लोगों को ही पता हो सकता है, पर तुम्हें कैसे पता चला कि मैं यहाँ पर हूँ? तो मीरन भी कह देती है कि तुम समझो कि मैं उन्हीं zero point zero zero one percent में से हूँ। तो वह कहता है कि ऐसा पॉसिबल ही नहीं है, ये तो इम्पॉसिबल है। पर वह कहती है कि देखो पॉसिबल तो हो गया, मैं तुम्हारे सामने हूँ और तुम्हें ढूंढ भी लिया। तो वह कहता है कि बताओ तुमने कैसे ढूंढा? वो कहने लगती है कि अगर तुम्हें रीजन चाहिए तो मैं तुम्हें रीजन भी दे सकती हूँ कि मैंने तुम्हें कैसे ढूंढा। और कहने लगती है कि मैंने मिल्की वे को फॉलो किया और वहाँ से मुझे पता चला कि यूनिवर्स तो सिर्फ एक ही चीज के इर्द गिर्द रिवॉल्व कर रहा है और पता लग गया कि वो कोई और चीज नहीं बल्कि तुम हो, इसलिए मैं तुम्हें ढूंढते हुए यहाँ तक आ गई। उसकी इतनी सिली सी थ्योरी सुनने के बाद वो कहने लगता है कि तुम्हारी थ्योरी बिल्कुल गलत है, ऐसा नहीं होता, पर भी, भी मैं तुम्हें माफ कर दूंगी। सुनते साथ ही वो तो इतना खुश हो जाती है, उसे thanks कहने लगते हैं कि आपने मुझे फायर नहीं किया। अब इतना ऊंचा बोरी होती है तो वो भी कह देता है कि तुम बिल्कुल स्टूपिड पर्सन हो, क्या तुम मुझे बहरा करना चाहती हो? अब ये सुनते वो बिल्कुल चुप हो जाती है और उसके बाद वी भी अपनी स्माइल को कंट्रोल कर रहा होता है, वो भी उसे देखकर अपनी स्माइल को कंट्रोल कर रही होती है। यहाँ तक कि वी तो उसको स्माइल करते हुए देख भी रहा होता है और फिर वी राइट के सामने बैठकर उसे बताने लगता है अपनी फुल स्टोरी के माँ मुझे यहाँ पर कैसे छोड़कर चली गई थी, मैंने तो बस उन्हें वेट करने को बोला था, राइड भी बिल्कुल छोटी सी होती है, पर मैंने जैसे दो तीन राउंड लिए उसके बाद मुझे मेरी मॉम नजर ही नहीं आई। मैंने अपनी मॉम को बहुत ढूंढा पर वो तो मेरा वेट ही नहीं कर पाई। उसकी सारी बातों को सुनने के बाद मीरन कहने लगती है कि अगर तुम्हें तुम्हारी मॉम मिल जाती है तो तुम उनके साथ क्या करोगे, उनसे क्या बात करोगे? तो वह कहता है कि मैं भी उन्हें मैरी गो राउंड पर बिठाने के बाद सेम उन्हीं की तरह गायब हो जाऊंगा ताकि उन्हें भी तो पता लगे कि मुझे कैसा फील हुआ था। उसकी सारी बातें सुनने के बाद तो मीरन भी इमोशनल हो जाते और वी को जब आवाज देती तो वी तो वैसे डर जाता, कहने लगता है कि तुमने तो मुझे डरा दिया। पर मीरन कहते हैं कि अब मैं दिल लगा कर काम क्या करूंगी, बहुत ज्यादा हार्ड वर्क करूंगी, आपको किसी भी चीज की जरूरत हो तो आप बगैर कुछ सोचे मुझसे कह सकते हैं, मैं आपके लिए हर विश पूरी करूंगी, मैं हमेशा आपका साथ दूंगी। अब उसकी बातों को सुनने के बाद भी कहने लगता है कि अभी मैंने सोचा नहीं कि मैं तुम्हें फायर करूंगा या नहीं करूंगा। वो कहती है कि फिर आप कब सोचोगे? तो वे खड़े होते हुए कहता है कि तुम्हें चीजें याद करने की अब जरूरत नहीं है, बल्कि बस अपने हॉट चॉकलेट पर ही फोकस करो, वही तुम्हें टॉप पर लेकर जाएगी। ये सुनकर मीरन समझ चुकी थी कि वी ने उसे नहीं निकाला बल्कि रख लिया है और उसे फिर से thanks कहने लगती है।
अभी जाते हुए उसे कहने लगता है कि जो भी मैंने अभी तुम्हें बातें बताई वो पता नहीं मैंने कैसे बोल दी, पर बस मैंने तुम्हें बता दी, पर ये बात हम दोनों के दरमियान टॉप सीक्रेट रहेगी, तुमने ये किसी को भी नहीं बतानी। तो मीरन भी फौरन से हाँ कर देती कि मैं किसी को नहीं बताऊंगी। इस बात का प्रॉमिस दोनों में आइसक्रीम से हो रहा होता है। इसी में आइसक्रीम गिरने वाली होती है तो दोनों जल्दी से अपने अपने आइसक्रीम को बाइट कर लेते हैं। इसी वजह से दोनों एक दूसरे के काफी ज्यादा क्लोज आ जाते हैं। दोनों एक दूसरे से नर्वस तो हो जाते हैं और मीरन भी उससे दूर हो जाती है। उसे देखते हुए भी कहने लगता है कि मेरी ब्यूटी ने तुम्हें दूर कर दिया ना, पर मीरन कहने लगती है कि ऐसी कोई बात नहीं है। तो वे उससे पूछने लगता है कि तुमने बोला था कि तुम अच्छे से काम करोगी, तो कहते हैं कि हाँ मैंने बोला था मैं मीरन हूँ, अपने वर्ड से पीछे नहीं हटती। तो कहता है कि चलो ठीक है फिर देखते हैं। ये कहकर वहाँ से चला जाता है। मीरन भी उसके पीछे जा रही होती है और भी दिखाया जाता है जो कार में बैठकर जो उसको पी रहा होता है और जो उसको देखकर स्माइल भी कर रहा था। ये देखकर उसका ड्राइवर जब उसे देख रहा होता है तो भी कहता है कि तुम मुझे ऐसे क्यों देख रहे हो, तो वो बताता है कि आप स्माइल कर रहे थे और मैंने आपको काफी टाइम बाद इस तरह स्माइल करते हुए देखा है, मुझे खुशी हुई कि आपने स्माइल की। भी कहने लगते है कि ऐसी कोई बात नहीं, मैं तो इस जूस को पीते हुए स्माइल कर रहा था, शायद ये काफी अच्छा है। पर इतने वहाँ पर मीरन भी आ जाती है और आकर कहने लगती है कि क्या आप स्लो नहीं चल सकते थे, मुझे इतना भाग भाग कर आना पड़ा। तो वह कहता है कि तुम्हारी टांगे छोटी हैं तो मैं क्या करूं, और अगर तुमने मेरे साथ काम करना तो इन चीजों का ध्यान तुम्हें खुद ही रखना होगा, वो तुम खुद ही सोच लो कि तुम्हें क्या करना है। और तुम्हें एक और बात बता दूं कि किसी चीज का यूज करो जिसकी वजह से तुम्हारी चीक ज्यादा रेड ना हो, क्योंकि तुम मेरे हैंडसमपन को बर्दाश्त नहीं कर पा रही हो। ये सुनकर तो मीरन जल्दी से अपनी चीक को हाथ लगाकर देखने लगती है कि क्या मैं सच में वी को देखने के बाद ब्लश कर रही हूँ। अब जब दोनों जा रहे होते तो अभी तक ये अपनी चिक्स पर हाथ रखकर बैठी हुई थी। ये देखकर वी उसे फिर से कोई बात करने लगता है तो वो उसे कहते हैं कि ये मेरे कंट्रोल में नहीं है और मैं इसको कैसे कंट्रोल कर सकती हूँ। बाबा कहता है कि ये मेरा मसला नहीं है और तुम्हें इस चीज की आदत डालनी होगी क्योंकि ये चेहरा तुम्हें रोज देखने को मिलेगा। ये सुनते हुए मीरन कहने लगती है कि यस मुझे आपकी बात अच्छे से समझ आ चुकी है मिस्टर हैंडसम। ये बात कहते साथ ही कोई और बात करने के लिए मीरन उसकी तरफ देखती है तो आगे से पता लगता है कि वी तो सो गया है। ये देखकर सोचने लगती है कि अभी तो इसने मुझे बात लगाई तो इतनी जल्दी सो भी गया। पर इतने में ही वी का सर उसके कंधे पर आ जाता है जिस पर मीरन कुछ भी नहीं बोल पाती और बस उसे देखने लगता है। वैसे ही मीरन का जब घर आ जाता है तो वी भी इतने टाइम में उठ गया था और मीरन भी उसको thanks करने के बाद वहाँ से निकल जाती है। पर उसके जाने से पहले वो मीरन नीचे करने के बाद मीरन को बताने लगता है कि कल तुमने मेरे साथ जाना है। पर मीरन कहती है कि कल तो सैटरडे है ना, तो इसका मतलब मेरा ऑफ हुआ। वो कहता है कि तुमने कहा था ना कि तुम अच्छे से काम करोगी तो इसका मतलब तो मेरी हर एक बात मानोगी। तो वो कहती है कि हाँ हाँ मैंने बोला था, पर कल तो आपने तनाया से मिलने के लिए जाना है ना। तो कहता है कि हाँ तनाया से मिलने के लिए जाना है तो क्या हुआ, तुम कल रेस्टोरेंट में आ जाना अच्छे से कपड़े पहनकर और तुम्हारे पास ही ये ट्रैफिक की स्मेल नहीं आनी चाहिए। अब ये बातें कहने के बाद वो चला तो जाता है पर उसके जाने के बाद मीरन को उस पर इतना गुस्सा आ रहा होता है और वैसे ही वो कार रिवर्स में लेकर आ जाता है। कहने लगता है कि तुम मुझसे बहुत ही छोटे हो हाइट में, तो तुम्हें हील वाले शूज पहनने चाहिए, उसका पे मैं डबल कर दूंगा और तुमने हील वाले शूज पहन कर आने हैं ताकि तुम मेरी हाइट के बराबर आ पाओ और मुझे तुम्हारे लिए नीचे ना झुकना पड़े, मेरी कमर में दर्द होने लगा है। अब ये बात कहने के बाद वो तो वहाँ से चला जाता है पर मीरन को इतना गुस्सा आ रहा होता है, कहने लगता है कि ये बहुत ही बदतमीज इंसान है, आगे मेरे पाँव और पता नहीं कहाँ कहाँ मुझे इस हील्स की वजह से दर्द हो रहा है और ये दोबारा से मुझे बोल रहा है कि मुझे हील्स ही पहननी पड़ेंगी। और फिर कहने लगते हैं कि तुम अगर लंबे हो तो क्यों ना तुम एक बार आसमान को भी छू कर देख लो। और वैसे ही हमें नेक्स्ट दिखाया जाता है कि तनाया मीरन को साथ में देखकर गुस्से से उसे देख रही होती है और विकेट से कहने लगती है कि तुम ये साथ अपनी सेक्रेटरी को क्यों उठा कर ले आए हो। तो कहता है कि इसने बोला था कि वो अच्छे से काम करेगी इसलिए मैं इसको अपने साथ ही ले आया। और वो कहती है कि ये तो हमारी प्राइवेट डेट थी ना, तो किसी को साथ में लाने की क्या जरूरत थी। पर वी इस बात का भी कोई भी आंसर नहीं देता और उसको कॉल आ जाती, इसलिए वो कॉल सुनने के लिए वहाँ से बाहर चला जाता है। उसके जाते ही तनाया भी मीरन को देखकर शुरू हो जाती है, उसको काफी ज्यादा बातें सुना रही होती है और कहने लगती है कि तुम तो बहुत अच्छी बनती हो ना कि मुझे अच्छे से काम करना है, तो इसलिए तुम मेरी डेट खराब करने के लिए भी आ गई। तुम अपने बॉस से ये नहीं बोल सकती थी कि मुझे नहीं जाना, पर तुम्हें क्या, तुमने तो साथ में आना था क्योंकि तुम्हारा ओनर एक न्यू गर्लफ्रेंड जो लेकर आ रहा था, इसलिए तुमने बोला कि उसको गर्लफ्रेंड कैसे मिल जाए। तो वो कहने लगती है कि हाँ तुम ठीक कह रही हो, मुझे तुमसे अवॉइड करके घर पे बैठना चाहिए ना, पर मैं ऐसा नहीं करूंगी क्योंकि मैं वी के लिए काम करती हूँ। अगर वो मुझे जहाँ पर भी जाने का बोलेगा मैं वहाँ पर जाऊंगी, चाहे मुझे तुम्हारे पास क्यों ना आना पड़े, क्योंकि मैं तुमसे तुम्हारे कहने की वजह से अवॉइड नहीं कर सकती। और मुझे तो पता लग रहा है कि तुम्हारी एजुकेशन क्या है। तो वो कहने लगती है कि तुमने खुद को समझ के क्या रखा है, निरंपम, तुमसे बहुत बहुत अच्छी लड़कियां भी होती हैं। ये बात सुनने के बाद मीरन कहने लगती है कि किसी ने नहीं सोचा होगा कि इस चेहरे के पीछे इस तरह का इंसान भी छुपा हुआ है जो लोगों को बस नीचा दिखाने का सोचता और उसे बुरा भला कहता है। तो आगे से वो भी कहने लगती है कि तुमने मुझे ऐसा कहा, मैं तो बस तुम्हें देख रही थी कि तुम किस तरह की बात करते हो, अगर मैं तुम्हें कुछ भी कहती हूँ, पर देखो तुमने भी अपनी औकात दिखा दी। और ये पीछे से आकर सारी बातें वी भी सुन रहा होता है, वहीं पर खड़े होकर इनकी डिस्कशन को सुनने लगता है, जबकि अंदर नहीं आता। और वो उसे कह रही होती है कि ये मेरे और उसके दरमियान डेट थी जिसे मैं लाइक करती हूँ, पर तुम तो बगैर इनवाइट के ही आ गई, ये तो बहुत ही गंदे मैनर्स हैं और ऊपर से यहाँ पर आने के बाद भी मुझसे लड़ाई कर रही हो। और देखना नेक्स्ट इनोवेशन जो बनने वाली है ना, वहाँ पर मैं तुम्हें फायर करवा दूंगी क्योंकि उसमें मैं बहुत से लोगों को जानती हूँ। ये बात सुनने के बाद वो कहते हैं कि अगर तुम मुझे फायर करवा सकते हो तो फायर करवा दो, कोई मसला नहीं, और तुम मेरे बॉस को लाइक करती हो तो कोई बात नहीं, तुम करती रहो लाइक और मैं भी अपनी जॉब करती रहूंगी। ये कहने के बाद मीरन वहाँ से चली जाती है। उसको जाते हुए वी भी देख रहा होता है वी को, तनाया भी देख लेती है। अब तनाया बिल्कुल चुप हो गई थी। वी आकर पूछने लगता है कि यहाँ पर क्या बात हो रही थी और तुम मीरन से क्या बात कर रहे थे। तो वो कहती है कि मैं तो उससे कोई बात नहीं कर रही थी, और मीरन कौन है? तो वो कहता है कि जिसके बारे में तुम बात कर रही हो ना वही मीरन है और ये उसका निकनेम है। तो वो कहने लगती है कि मैं तो बस तुम्हारी एम्प्लॉय को सिखा रही थी कि उसको किस तरह रहना चाहिए और उसको क्या काम करने चाहिए। तो वो कहता है कि मेरी सेक्रेटरी को पहले से पता है कि उसको कहाँ पर बोलना चाहिए कहाँ पर नहीं बोलना चाहिए, अगर तुमने उसे कुछ बोला है तो वो आगे से जवाब देकर गई है तो बहुत अच्छी बात है। तो तनाया कहते हैं कि तुम उसकी वजह से क्या मुझे भी एम्बेरस फील करवा रहे हो? तो कहता है कि हाँ ऐसा ही समझो, क्योंकि जैसा तुम मेरे बारे में सोचते हो मैं वैसा बिल्कुल भी नहीं हूँ। ये कहने के बाद वीवी वहाँ से चला जाता है। बाहर आकर देखता है कि एक जगह पर मीरन बैठी हुई थी। मीरन के पास आता है और वो उसे पूछती है कि क्या तुम मुझे फायर करने वाले हो? तो वो कहता है कि तुमने ऐसा कैसा सोच लिया, अगर कोई तुम्हें नीचा दिखाना चाहता है तो तुम्हें उसको उसकी औकात दिखानी चाहिए, और मैं तुम्हें फायर क्यों करूंगा क्योंकि मुझे तो तुम्हारी स्किल्स का पता, उन लोगों को तुम्हारी स्किल्स का नहीं पता। और ये सब बातें करने के बाद उससे पूछा होता है कि मैं क्यों लगा हूँ ना, और सारी बातें पीछे से आकर तनाया भी सुन रही होती है कि इन दोनों के दरमियान कितनी अच्छी केमिस्ट्री है। और फिर वो उससे पूछने लगता है कि तुमने मेरे लिए अपोलॉजी केक बनाया था, वो कहाँ पर है? जिस पर वो बताते हैं कि वो तो मैंने और चिनौन ने खा लिया था। तो वो कहता है कि तुम मेरा अपोलॉजी केक कैसे खिलवा सकती हो किसी और को? तो मीरन उसके गुस्से को देखते हुए कहते हैं कि वो एक केक ही था, मैं आपके लिए दोबारा बना दूंगी। तो वही कहता है कि अभी बनाओ, ये कहते हुए उसे भेज रहा होता है। और इधर चनौन दिखाया जाता है जो तनाया के पास आता है। तनाया से पूछता है कि तुम्हारी डेट कैसी रही? तो वो बताती है कि बहुत बुरी रही क्योंकि वो अपनी सेक्रेटरी को भी साथ में ले आया था मीरन को, और वी और मीरन के बारे में सारी बात बता रही होती है कि उन दोनों के दरमियान कितनी अच्छी केमिस्ट्री है। ये सुनकर चनौन कहता है कि क्या तुम्हें उस लड़की से डर लग रहा था? वो कहती है कि डर नहीं लग रहा, मुझे तो हो रहा है कि वो लड़की क्या चीज है, मैं उससे डरूंगी क्यों। पर चेनॉन उसकी बातों को सुनने के बाद चुप हो जाता है कि वी और मिरन में क्या चल रहा है। और इधर वी और मिरन दिखाए जाते हैं। मिरन वी को अपने घर पर ले आती है क्योंकि उसने अर्जेंट केक बनाने का बोला था और उसको घर में लाते हुए बताती है कि तुमने बोलना नहीं है क्योंकि मॉम और ग्रैंडमा सो रही है। पर वो अंदर आते साथ कहता है कि लाइट्स को जलाओ। ये सुनकर वो कहती है कि मैंने बोला था ना कि यहाँ पर ऊंची आवाज में बात नहीं करनी। ये बात कहने के लिए वो जब वी को अपनी तरफ करती है तो वी उसके ऊपर गिर जाता है, जिसकी वजह से दोनों में किस होने वाली होती है पर किस नहीं होती। पर इतने में वहाँ पर ऊपर से ग्रैंडमा जरूर आ जाती है मीरन की चीख को सुनने के बाद और एक लड़की को साथ में देखकर उसे तो मारने पर पड़ जाती है, जबकि मीरन की मॉम भी उन्हें छुड़वा रही होती कि क्या हुआ है, बात तो सुनने दो। वो भी कह रहा होता है कि मैंने आपकी ग्रैंड डॉटर के साथ कुछ भी नहीं किया। ग्रैंडमा कहती है कि मेरी ग्रैंड डॉटर बहुत ही ज्यादा प्यारी है, तुम उसके बारे में ऐसा कैसे बोल सकते हो। और दोबारा से उसको मारने लगती है तो मीरन की मॉम अंदर आकर उन दोनों को रोकती है, जहाँ पर मीरन बताती है कि ये मेरे बॉस हैं। ये सुनने के बाद तो वो शौक हो जाती है और वी का नेम भी पूछती है। वी का नेम मीरन बताने के बाद वी उन्हें ग्रीटिंग करता है और आगे से वो भी उसे ग्रीट करती है। अब वी को उनके फेस तो नजर नहीं आ रहे होते। वी की मॉम दिखाई जाती है जिन्होंने चर्च में रहने का सोच लिया था, इसलिए वो जगह के बारे में मीरन और उसकी मॉम को भी बता देते हैं कि अब मैं यहीं पर रहूंगी, आप लोगों ने जब भी मिलने के लिए आना है तो मुझे यहीं पर मिलने के लिए आना। पर मीरन की मॉम तो परेशान हो जाती कि क्या तुमने इसी चर्च के बारे में मुझे बताया था जहाँ पर तुम रहोगी। तो वो कहते हैं कि हाँ, इस बारे में किसी को नहीं बताना, ये सीक्रेट है। ये कहने के बाद वो वहाँ से चली जाती है चर्च की तरफ और चर्च में जाने के बाद वो मीरन और उसकी मॉम से बातें वगैरह करने लगती हैं। पर उससे पहले मीरन की मॉम उनको एक न्यूज़पेपर दिखाने लगती है जहाँ पर उनकी मिसिंग न्यूज आई हुई थी कि हमारी डॉटर इन ला गायब हो गई है, अगर किसी को पता हो तो प्लीज बताना। ये न्यूज वो वी की मॉम को भी दिखा रही होती है कि आपको ढूंढा जा रहा है, अगर आप अपने बेटे को मिस करती हैं तो आपको वापस जाना चाहिए। पर वो बताती है कि मेरी कंडीशन ठीक नहीं है और दिन ब दिन ये कंडीशन और भी ज्यादा खराब होती जाएगी। मुझे नहीं लगता कि मैं कब लोगों को भूल जाऊँ, यहाँ तक कि मैं आप लोगों को भी भूल जाऊंगी और मैं ये भी भूल जाऊंगी कि मैं कौन हूँ। और पहले से विकेट को बहुत ही ज्यादा मुश्किल देखनी पड़ी है, तो मैं ये नहीं चाहती कि वापस जाने के बाद उसको और भी मुश्किलों का सामना करना पड़े क्योंकि मुझे डिमेंशिया हो गया है। मीरन को प्यार करते हुए कहने लगती है कि उसके डैड पहले गुजर गए, पर मुझे आप दोनों से एक फेवर चाहिए, मीरन तुमसे भी एक फेवर चाहिए कि मेरे बारे में आप लोगों ने किसी को भी नहीं बताना कि मैं कहाँ पर हूँ, क्या कर रही हूँ, यहाँ तक कि वी को भी नहीं बताना। अब उनको भी आगे से हाँ करना पड़ता उनकी कंडीशन को देखते हुए। और प्रेजेंट में आ जाते जहाँ पर मीरन की माँ मीरन को खींचते हुए लेकर आ रही होती है और पूछने लगती है कि क्या ये वही लड़का है। ये सुनकर मीरन कहती है कि मॉम ऐसा बोले वो ना सुन ले क्योंकि उसको इस बारे में कुछ भी नहीं पता, वो तो यहाँ पर बस केक बनाने के लिए आया है। पर वो कहने लगती है कि नहीं नहीं मीरन, उसको यहाँ पर आने के बाद सब पता लग जाएगा। पर मीरन कहती है कि मॉम उसको कैसे पता लगेगा अगर हम उसे कुछ भी नहीं बताते, वो तो यहाँ से केक बनाने के बाद चला जाएगा और उसको कौन बताएगा कि उसकी मॉम को हम जानते हैं। ये सुनने के बाद उसकी मॉम थोड़ा रिलैक्स हो जाती है और हमें मीरन दिखाई जाती है जो वी को भी अपने साथ किचन में ले आई थी केक बेक करने के लिए। पर वो कहते हैं कि मैं तो तुम्हारे साथ आया हूँ कि तुम मुझे केक बनाकर खिलाओगे, पर तुम तो मुझे अपने साथ ले आई हो। तो मीरन कहने लगती है कि अगर आप केक खाना चाहते हो तो आपको बनाना भी आना चाहिए, इसलिए आपको मेरे साथ हेल्प करनी होगी और ऐसी चीजें भी बनाना सीखना चाहिए। ये कहकर वी को भी अपने साथ काम पर लगा देती है। और फिर मीरन दिखाई जाती है जो वी की मॉम से मिलने के लिए आई थी, उसके लिए केक भी लेकर आई थी। वो जाकर उन्हें बुलाती है कि आंट। और वी की मॉम भी उसकी तरफ देखने के बाद उसे पहचान लेते हैं कि मीरन तुम आई हो। ये सुनकर तो मीरन खुश हो जाती है कि आपने मुझे पहचान लिया। उनके पास भी बैठ कर उनसे बातें करने लगते हैं तो वह कहते हैं कि मुझे तो लगा था कि तुम मुझसे मिलने के लिए नहीं आओगी इस हफ्ते। तो मीरन कहती है कि मैं आपसे हर वीक मिलने के लिए आती हूँ, तो मैं आपसे कैसे ना मिलने के लिए आती। ये सुनकर तो वो खुश हो जाती है। फिर मीरन बताती है कि मैं आपके लिए स्पेशल केक लेकर आई हूँ। ये कहकर उन्हें बाहर ले आती है। अब वो केक को तो खाने लगते हैं, पर उससे पहले पूछते हैं कि इस केक में क्या स्पेशल है। तो यहाँ पर मीरन सोचने के बाद बता देती है कि ये आपके बेटे वी के हाथ से बना हुआ है। ये सुनने के बाद तो वो एकदम से शॉक हो जाती है और फिर रोने लगती है कि वो अपने बेटे के हाथ से बनी हुई चीज खा रही है और कहती है कि बहुत मजे का है। और फिर जल्दी से पूछने लगते हैं कि क्या उसे पता है कि मैं यहाँ पर हूँ। तो मीरन बताते हैं कि नहीं, उसे कुछ भी नहीं पता कि आप कहाँ पर और क्या कर रही हैं और ना ही मैंने उसे कुछ बताया है। वो कल के दिन मेरे घर पर केक बनाने के लिए आया था और मैंने उसको काम पर लगा दिया ताकि वो आपके लिए केक बना पाए और ये बात उसको भी नहीं पता कि उसका बनाया हुआ केक कौन खा रहा है। तो वो पूछने लगती है कि वो कैसा है और आजकल क्या कर रहा हो, तुम उसको कैसे जानती हो। मीरन एक सेकंड के लिए तो चुप होती है और फिर उन्हें बताने लगती है कि मैंने काफी बार उसकी कंपनी में अप्लाई किया था नेक्स्ट इनोवेशन के लिए, पर मुझे कभी कॉल भी नहीं आया था, ना ही कभी इंटरव्यू के लिए बुलाते थे। तो काफी टाइम अप्लाई करने के बाद मैंने सोचा कि मुझे आपके नेम का यूज करना चाहिए ताकि आपके नेम को देखते साथ ही वो मुझे बुला ले और सच में ऐसा ही हुआ। आपके नेम का यूज करने के बाद उन्होंने मुझे जॉब पर बुला लिया। यहाँ तक कि मैंने आपकी बताई रेसिपी की हॉट चॉकलेट भी उसे बनाकर पिलाई, जिसके बाद उसने मुझे जॉब पर रख लिया क्योंकि वी अभी तक आपको मिस करता है। ये सुनकर तो वो खुश हो जाते फिर पूछने लगते हैं कि उसके आसपास के लोग उसको किस तरह का ट्रीट करते हैं और क्या उसको कोई किसी तरह की डिजीज तो नहीं है। तो मीरन बताती कि वो बहुत अच्छा कर रहा है और उसके आसपास के लोग भी बहुत ज्यादा अच्छे हैं, हर कोई उससे प्यार और केयर करता है, उसको किसी भी किस्म की कोई भी डिजीज नहीं है। ये सुनकर तो उसकी मम खुश हो जाते है, कहने लगती कि मीरन क्या तुमसे मैं एक फेवर मांग सकती हूँ। तो मीरन पूछती कि कैसी फेवर। तो वो कहने लगती कि क्या तुम मुझे वी की पिक्स बनाकर लाकर दिखा सकते हो, क्योंकि मैं वी को हर एंगल से देखना चाहती हूँ कि वो कैसा हो गया है, मैं अपने बेटे को देखना चाहती हूँ। ये सुनते फौरन से मीरन मान जाती है कि आंटी आपको कोई भी काम हो वी के लिए, मैं आपका हर काम करने के लिए तैयार हूँ, आपने बस मुझे कहना है। तो वह कहते हैं कि वी को ये भी बता देना कि वो स्माइल करना ना भूले क्योंकि उसकी स्माइल बहुत ही ज्यादा अच्छी लगती है। मीरन कहती है कि मैं आपकी बताई हुई हर बात करूंगी और उससे जाकर ये भी कह दूंगी, पर उससे पहले आप अपना ये केक खा लें, आखिर वी ने अपने हाथों से बनाया, अपनी जान लगाई है, तो आपको ये खाना चाहिए। ये बात कहने के बाद मीरन को याद आता है कि वी ने बोला था कि जो भी मेरे हाथ का केक बना हुआ खाएगा वो बहुत ही ज्यादा लकी होगा। ये कहते हुए साथ में केक बना रहा होता है, पर उसे वहाँ पर बीटर नजर आ जाता है। ये देखकर वो मीरन से कहने लगता है कि ये क्या है, पर मीरन तो जानबूझकर उसके हाथ का यूज करवा रही थी और कहने लगता है कि ये तो आयरन है। तो कहता है कि तुम किसको पागल बना रही हो, तुम मुझे पागल बना रही हो, ये अगर बीटर थी तो तुमने मेरे हाथ का यूज क्यों करवाया, अब तो मेरे बाजू भी दर्द कर रहे हैं। अपने हाथ बाजू को जब देख रहा होता है तो मीरन तो देख कर हंसने लगती है। तो ये देखकर वो कहने लगता है कि मीरन तुम हंस रहे हो, तो वो कहती है कि नहीं नहीं मैं क्यों हंसूंगी। और इधर वी की मॉम दिखाई जाती है जो केक खाते हुए खुश हो ही रही होती है। तो अभी पता लगता है कि वी की मॉम को सब कुछ भूल चुका था, यहाँ तक कि वो अपने आप को भी भूल चुकी थी और पूछने लगती है कि तुम कौन हो, मैं कौन हूँ और ये केक कहाँ से आया। यहाँ से मीरन को पता लग जाता है कि ये सब कुछ भूल चुके, इसलिए वो जल्दी से आंट को अपने गले लगा लेते और कहने लगती है कि कुछ भी नहीं हुआ और ये केक भी अच्छा है, इसमें कुछ भी नहीं मिलाया हुआ और ना ही मैं आपके लिए बुरी हूँ। इस तरह की बातें करने के बाद मीरन उन्हें रिलैक्स कर लेती है और मीरन के घर पर उसकी ग्रैंडमा के पास आंट नॉय का वेट कर रही होती है। जैसे मीरन आती है तो आंट नॉय कहने लगती है कि आज तो वीकेंड है, तुम कहाँ पर गई हुई थी, मैं कब से तुम्हारा वेट कर रही थी। अब मीरन भी उनके पास आकर बैठ जाती है। वहाँ पर आने के बाद मीरन को पता लगता है कि आंट नॉय तो उससे ब्राउनी की फरमाइश लेकर आई थी कि मुझे ब्राउनी चाहिए, वो भी बहुत ज्यादा, और मैंने ज्यादा का ऑर्डर करवाना है। पर मीरन आगे से कहते हैं कि आज तो संडे और आज हमारी शॉप बंद है। पर वो कहते हैं कि संडे हो या जो भी हो, अगर मैंने ब्राउनी खानी है तो खानी है, और वो भी मुझे लो शुगर वाली खानी है, और वैसे भी मुझे और किसी शॉप पर यकीन नहीं है, बस तुम लोगों पर और तुम लोगों ने मुझे बना कर देनी है, और टाइम भी बहुत कम देती इतना ज्यादा ब्राउनी के ऑर्डर पर, इसलिए मीरन तो मना करने वाली होती पर ग्रैंडमा उसकी फौरन से हाँ कर देती, इसलिए मीरन को भी हाँ करनी पड़ती है। वो ग्रैंडमा को कह रही होती है कि मुझे तो रात में सोने को भी नहीं मिलेगा अगर मैं इनकी ब्राउनी बनाती हूँ। तो ग्रैंडमा कहती है कि तो क्या हुआ, तुमने बनानी है तो इसका मतलब बनानी है। अब यहाँ पर मीरन को भी हाँ करनी पड़ती है। वहाँ से जैसी उठकर जाती है तो उसके जाने के बाद आंट माई पूछने लगती है कि ये कहाँ पर जॉब करी, मैंने सुना है कि इसको जॉब मिल गई है, कंपनी का नाम तो बताओ। ग्रैंडमा को नेम तो याद होता है पर बताते हुए वो भूल जाती है कि उसकी कंपनी का नेम क्या था। वह कहने लगती है कि ठीक से याद नहीं है, पूछ कर बता दूंगी। अब इसके बाद वो थोड़ी सी ब्राउनी पैक करवाने के बाद अपने साथ लेकर जा रही होती है, साथ में ये भी बता देती है कि ट्यूसडे तक मुझे कितनी ज्यादा ब्राउनीज चाहिए। यहाँ पर मीरन तो मना करती है पर ग्रैंडमा हाँ करती है। अब मीरन यहाँ पर चुप हो गई थी और वो मीरन को समझाने लगती है कि अगर तुम्हारा कोई कस्टमर तुमसे कोई चीज कहता है तो तुम्हें उसको पूरा करना होता है, ना कि उस पर मना करना होता है। तो मीरन भी उनकी बातें सुनने के बाद उन्हें हाँ बोल देती है और फिर वो अपना लेक्चर सुनाने के बाद वहाँ से जब चली जाती है तो मीरन को इतना गुस्सा आ रहा होता है कि ये क्या बात हुई। और हमें एविस दिखाई जाती है जो अपना खा पी रही होती है और पास में जो उसके कुलीग्स वगैरह होते हैं वो उसे देखकर कहने लगते हैं कि तुम कितना खाती हो, तो कहती है कि खाओ ना, क्योंकि मीटिंग में मुझे अपना सरदर्द करवाना होता है। और वैसे उसे याद आता है कि मीटिंग का तो टाइम ही हो गया, तो जल्दी से वहाँ से भाग जाती है मीटिंग के लिए। और मीटिंग में हमें चेनॉन और वी और उनके सेक्रेटरीज, यहाँ तक कि चेनॉन की मॉम दिखाई जाती है, जिनकी मीटिंग किसी और के साथ नहीं बल्कि वी के ग्रैंडपा के साथ हो रही होती है। वो इन्वेस्टर के बारे में पूछे होते हैं कि उसकी इन्फॉर्मेशन बताओ, पर यहाँ पर चेनॉन की मॉम बताती है कि इन्वेस्टर तो यहाँ से भाग गई है और वो हमारी कंपनी में इन्वेस्ट भी नहीं करना चाहती, वो किसी और की वजह से नहीं बल्कि वी की सेक्रेटरी की वजह से। अब ये सुनकर तो ग्रैंडपा कहने लगते हैं कि इतने इंपॉर्टेंट काम में तुम अपनी सेक्रेटरी को कैसे लेकर जा सकते हो और किसने परमिशन दी थी इसको लेकर जाने की। यहाँ पर वी बोल देता है कि मैं लेकर गया था और मुझे लगा कि अगर ये मेरी सेक्रेटरी बन सकती है तो मेरे काम भी कर सकती है, इसलिए मैं इसको अपने साथ ले गया, पर आइंदा से ऐसी कोई भी गलती नहीं होगी। ग्रैंडपा कहते हैं कि ये तो अच्छी बात है। अब उनकी बातों को सुनने के बाद चेनॉन की मॉम कहने लगती है कि आप चेनॉन के बारे में क्यों नहीं सोचते, चेनॉन भी तो अच्छा काम करता है, बहुत से इंपॉर्टेंट काम इसके हाथ में होते हैं, तो क्यों ना इसको भी इन्वेस्टर ढूंढने की परमिशन दी जाए ताकि ये भी कंपनी के लिए कुछ अच्छा कर पाए। और अगर जो भी इन दोनों में से पहले इन्वेस्टर ढूंढ कर ले आता है तो वही इन्वेस्टर इस कंपनी में काम करेगा और इस कंपनी में इन्वेस्ट भी करेगा। ये सुनकर ग्रैंडपा भी एग्री कर जाते हैं और पास में बैठे बाकी लोग भी एग्री करते हैं इस बात से, इसलिए ग्रैंडपा को ये बात माननी पड़ती है। तो ग्रैंडपा भी कहते हैं कि इन्वेस्टर जो भी लेकर आए पर अच्छा लेकर आए और मुझे इस चीज से जरा फर्क नहीं पड़ता और मैं चाहता हूँ कि इस बार भी कोई गलती ना हो। ये कहने के बाद ग्रैंडपा वहाँ से चले जाते हैं। अब ग्रैंडपा के जाने के बाद चेनॉन की मॉम चेनॉन से कहने लगती है कि मेरी नजर में एक इन्वेस्टर है, पर चेनॉन कहता है कि मॉम मैं अपना काम खुद करना चाहता हूँ। पर चेनॉन की मॉम तो वी को हमेशा नीचा दिखाना चाहती थी, इसलिए कह देती है कि वी की चाहे मॉम ने जो उसकी हेल्प करे, मैं तो हूँ ना तुम्हारे साथ, इसलिए मैं तुम्हारी हेल्प कर सकती हूँ। ये सुनने के बाद तो वी को गुस्सा आ जाता है, वो वहाँ से उठकर चला जाता है। उसके पीछे पीछे मीरन भी जाने लगते तो मीरन की आईडी पर चेनॉन की मॉम उसका नेम निरंपन पढ़ लेती है और पूछने लगती है कि तुम्हारा ये नेम किसने रखा, तो वो आगे से चुप हो जाती है। ये सारी बातें चेनॉन भी सुन रहा होता है तो वो आगे से बात को बदलते हुए कहने लगती है कि ये नेम तो यूनिक नहीं है। तो चेनॉन कहता है कि मॉम आप उसको जाने देना, वो भी इन्वेस्टमेंट की इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करने जा रही है। ये सुनने के बाद वो जाने देती है वहाँ से मीरन को और मीरन भी वहाँ से चली जाती है। मीरन के जाने के बाद वो चेनॉन से कहने लगती है कि इसका नेम सेम वी की मॉम जैसा कैसे हो सकता है, ये कोई इत्तेफाक तो नहीं है। और मैंने इतने सालों से इस नेम के बारे में ढूंढने की ट्राई किया पर कोई भी मुझे उस टाइम पर इस नेम का पर्सन नहीं मिला। चेनॉन कहता है कि मॉम आप इन बातों को छोड़े ना, ये तो एक सेक्रेटरी है। उसकी मॉम कहती है कि इन्फॉर्मेशन रखना अच्छी बात होती है। ये कहने के बाद उसकी मॉम तो वहाँ से चली जाती है पर उनके जाने के बाद चेनॉन को याद आता है कि जब उसने मीरन को यही सेम क्वेश्चन किया तो उसने यही कहा था कि मेरी मॉम की क्लोज फ्रेंड का नेम था इसलिए मेरा नेम यही रख दिया मेरी मॉम ने। अब इस बात से उसे थोड़ा थोड़ा डाउट तो हो रहा होता है। वे दिखाया जाता है जो अपने ऑफिस में आकर बैठा हुआ था, ये देखकर जैसे वहाँ पर मीरन आती है तो उसे पूछने लगती है कि बॉस आप ठीक तो हैं? तो वह कहता है कि कोई ना कोई रास्ता मेरी आंट ढूंढ लेती है मुझे हर्ट करने का, हर बात में मेरी मॉम को ले आती है। पर मीरन कहने लगते हैं कि ये मेरी गलती है कि मैंने अपना काम ठीक से नहीं किया और मेरी वजह से आपको डांट पड़ी। तो वो कहता है कि ये तुम्हारी गलती नहीं है, अगर तुम कुछ भी ऐसा गलत ना करती तब भी मेरी आंट कोई और बहाना ढूंढ लेती मुझे इस तरह की बात सुनाने का। तो ये सारी बातें सुनने के बाद मीरन कहने लगती है कि क्यों ना आप अपने काम से ऑफ ले लें और हम कहीं पर चलते हैं ना। ये सुनने के बाद तो वो खुश हो जाता है, कहने लगता है कि दोबारा से पार्क में नहीं जाऊंगा बल्कि हम कहीं और जाएंगे। तो वो पूछते हैं कि हम कहाँ जाएंगे? तो वे कहता है कि हमें इन्वेस्टर की जरूरत है ना, तो हम इन्वेस्टर को ढूंढने के लिए जाएंगे क्योंकि मुझे एक इन्वेस्टर का पहले से पता है। अब मीरन भी उससे पूछने लगती है कि आप उसके बारे में कुछ बताएं तो हम उसको इस तरह कैसे ढूंढेंगे। तो वो बताता है कि मेरे पास उनको ढूंढने का सबसे बड़ा क्लू यही है कि उनका नाम नॉय है और वो नेचर को बहुत ही ज्यादा पसंद करते हैं, तो हमें बस नेचर की तरफ जाना होगा ताकि हम वहाँ पर जाने के बाद मिस्टर नॉय को ढूंढ सकें। तो मीरन कहती कि मैं इसके बारे में सर्च करके आती हूँ, पर वो उसको जाने नहीं देता बल्कि उसके हाथ से पकड़कर अपनी तरफ ले आता है और कहने लगता है कि हम दोनों साथ में जाएंगे ना, वो भी मेरी कार में। अब यहाँ पर तो मीरन उसे कुछ भी नहीं कहती हाथ पकड़ने पर, बल्कि उसकी बात को सुनकर उसके साथ जाने लगती है। इतने में वहाँ आगे से चेनॉन आ जाता है जो पहले तो वी को देखता है कि उसने मीरन का हाथ पकड़ा हुआ था। ये देखकर उसे गुस्सा तो आता है पर वी से पूछने लगता है कि तुम कहाँ पर जा रहे हो। तो वो बताता है कि मैं इन्वेस्टर को ढूंढने के लिए जा रहा हूँ क्योंकि मुझे अपनी इस प्लेस पर पीसफुल माहौल चाहिए और इस चीज के लिए मैं तुम्हारा फुल मुकाबला करूंगा। तो चेनॉन उसकी बात को सुनकर कहता है कि मुझे नहीं पता जो भी तुम करो पर मेरी हर टाइम नजर तुम पर होगी। और फिर उसे यही बात करता है कि तुम्हें इस बात का पता होना चाहिए कि एक बॉस और सेक्रेटरी का क्या रिलेशन होता है, इस तरह बॉस अपनी सेक्रेटरी का हाथ नहीं पकड़ सकता। ये बात सुनने के बाद भी ज्यादा रिएक्ट नहीं करता बल्कि कहता है कि तुम्हारी आवाज को सुनकर ऐसा लग रहा है कि तुम अपसेट हो गए हो। इसके आगे से चेनॉन कुछ कहता पर इससे पहले ही मीरन अपना हाथ भी से छुड़वा लेते। अभी भी कहने लगता है कि ठीक है मैं बात को समझ गया पर उसको मेरे हाथ अच्छे लगते होंगे ना। ये कहने के बाद चेनॉन की तरफ अपना हाथ करता कहने लगता है कि मैं अपना बेस्ट दूंगा। तो वह कहता है कि हाँ तुम देना, मुझे जरा फिक्र नहीं है। अब ऐसे वी मीरन के साथ दिखाया जाता है जो मीरन को एक जगह पर ले आया था। वहाँ पर मीरन आंस ढूंढने की ट्राई कर रही होती है कि किसी न किसी तरह और किसी क्लू का पता चल जाए और हम जल्दी से अंकल नॉय को ढूंढ ले, पर उसे किसी भी बात का वी से पता नहीं लग रहा होता है क्योंकि वी बताता है कि वो सोशल मीडिया से दूर रहते हैं और लोगों से भी कम मिलते हैं, जिन लोगों से मिलते हैं उनको भी ठीक से उनका फेस नहीं याद और वो हमें बताएं भी तो कैसे बताएं और ना ही उनकी किसी जगह या रहने का कुछ पता है। अगर पता है तो बस ये पता है कि उन्हें नेचर पसंद है, नेचर की तरफ जाना है पर खुद मिल जाएंगे। ये सारी बातें करते हुए वी जा रहा होता है, साथ ही साथ मीरन भी उसके जारी होती है और वी कहता है कि लक हमें गाइड करेगा कि हमें किस तरफ जाना चाहिए। इन्हीं बातों का भी कह रहा होता है तो वहाँ पर कुछ लोग भागते हुए जा रहे होते हैं जो कह रहे होते हैं कि गेम एंड होने वाली है, हमें जल्दी ही वहाँ पर पहुँचना होगा। ये सारी बातें वी भी सुन रहा होता है, कहने लगता है कि देखो हमें भी इनके पीछे जाना चाहिए कहकर उनके पीछे भाग जाता है। अमीरन को भी उसके पीछे भाग कर जाना पड़ता है। वहाँ पर पहुँचता है तो देखता है कि एक पर्सन कुछ लोगों के साथ चेस खेल रहा होता है, पर चेस तो वो खेल रहा था। वी नोट करता है कि उसके बाजू पर एक टैटू बना हुआ था। ये देखकर उसे पता लग जाता है कि ये कोई और नहीं बल्कि अंकल नॉय है, क्योंकि उनका नेम भी नॉय था। ये बात वो मीरन को भी बताता है। मीरन से पूछता है कि दिखने में कैसा है। अब मीरन उसके फेस के बारे में बता रही होती है और उसके बाद जैसे वो गेम जीत जाता है तो नेक्स्ट प्लेयर कोई और नहीं बल्कि वी आकर बैठता है। वी को देखते साथ ही वो कहने लगता है कि तुम्हें जो चाहिए मैं तुम्हें नहीं दे सकता। ये कहकर वहाँ से जाने लगता है। अब वी भी उन्हें रोककर बताने लगता है कि मैं यहाँ पर आपके साथ चेस खेलने के लिए नहीं आया, बल्कि यहाँ पर आपके साथ किसी और बारे में बात करने के लिए आया हूँ। पर वो तो उनकी बात समझने को तैयार ही नहीं हो रहे होते। वी उनसे काफी ज्यादा रिक्वेस्ट कर रहा होता है कि आपको मेरी बात माननी होगी, पर वो तो उनकी बातों को इग्नोर करने के बाद वहाँ से चले जाते हैं और कुछ लोगों के साथ किसी चीज की प्रैक्टिस कर रहे होते हैं, बिल्कुल साथ उनकी तरह करने की ट्राई कर रहे होते हैं। ये देखकर वी कहने लगता है कि मुझे समझ आ गया है कि अब मुझे क्या करना है, तो वो भी उनको ज्वाइन कर लेता है और बिल्कुल साथ साथ सेम उनकी तरह करने की ट्राई कर रहा होता है ताकि वो किसी न किसी तरह अंकल नॉय से बात कर ले। और हमें इधर तनाया दिखाई जाती है जिसको चनौन की कॉल आती है और चनौन उसे पूछते है कि क्या तुम बिजी हो, तो वो कहते है कि नहीं अभी मैं बिजी नहीं हूँ। तो वो भी उसे कहता है कि ठीक है मुझसे आकर मिलो। तो वो बता रही होती है कि मैं अपने डैड की न्यू कार को ड्राइव कर रही हूँ और मुझे उन्हें बताने के लिए भी जाना है कि ये कार कैसी है। पर वो कहता है कि जल्दी से जल्दी आओ मुझसे बात करो। तो ये चनौन की कॉल के बाद कार को वापस देने के लिए जाते हो ये भी बताते हैं कि डैड को बता देना कि ये कार पहली वाली कार से काफी अच्छी है, अगर वो चाहे तो इसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं। ये बात कहने के बाद वो चनौन की तरफ आ जाती है और पूछने लगती है कि तुमने क्यों मुझे आज बुला लिया। तो वो बताता है कि मैं तुम्हें अपना इन्वेस्टर बनाना चाहता हूँ नेक्स्ट इनोवेशन में। तो कहते हैं कि तुम मुझे अपना इन्वेस्टर क्यों बनाना चाहते हो और मैं तुम्हारे काम में इन्वेस्ट क्यों करूँ, मेरे पास तो पहले ही बहुत पैसा है, मैं जितना खर्च करूँ उतना कम है, तो मुझे और कमाने की क्या जरूरत है। पर चनौन कहने लगता है कि तुम्हारे पास पैसा जरूर है और तुम हर चीज को बाय कर सकते हो, पर कभी भी वी के टाइम को बाय नहीं कर सकते। अगर तुम यहाँ पर इन्वेस्ट करती हो तो तुम्हें वी से मिलने का मौका मिलेगा और उससे बात करने का, और ये तुम्हारे लिए बहुत ही ज्यादा अच्छा चांस है। क्या तुम इस चांस को ऐसे ही वेस्ट करना चाहती हो? ये सुनने के बाद तो तनाया कहने लगती है कि तुम्हारी बात तो मुझे अच्छी लगी, पर मुझे एक बात की समझ नहीं आई कि तुम कौन से वाले रियल हो। एक तो तुम वी के कजन हो और उसे बहुत ज्यादा प्यार करते हो, और दूसरे वी के कजन तो हो पर अपने काम को निकालते हो, जहाँ पर अपना काम नजर आए वहाँ पर वी के बारे में नहीं सोचते। तो चनौन कहता है कि जैसा कि तुम दूसरा मेरे बारे में समझती हो, बिल्कुल मैं वैसा हूँ, जहाँ पर मुझे अपना काम नजर आता है वहाँ पर सिर्फ मैं अपने बारे में सोचता हूँ और मुझे अब अपनी कंपनी बनानी है। और इधर वी दिखाया जाता है तो थक कर वापस आ जाता है। उसे देखकर मीरन उसे पूछने लगती है कि क्या हुआ। वी उसे अभी कुछ भी नहीं बताता, पर इतने वहाँ पर अंकल नॉय आ जाते हैं जो आकर कहने लगते हैं कि मुझे तुम लोग काफी अच्छे लगे, इसलिए मैं तुम लोगों के साथ डील करने के लिए तैयार हूँ। तुम लोगों की ऑफर कहाँ है जिस इंश्योरेंस को मैंने लेना है। ये सुनकर तो वी कहने लगता है कि हम कोई इंश्योरेंस नहीं करते, और अच्छे से मीरन भी बात को एक्सप्लेन कर रही होती है, पर वह कहने लगता है कि जो भी तुम लोग बात कह रहे हो वो भी बात और ये वाली बात सेम ही है, तो तुम लोग इंश्योरेंस के लिए तो आए हो और तुम लोग मुझे अच्छे लगे इसलिए मैं तैयार हो गया, वरना मैं किसी भी इंश्योरेंस वालों के साथ तैयार नहीं होता, वरना बहुत से लोग मुझे पूछने के लिए आए थे। अब यहाँ पर वी को समझ आ जाता है कि उसे कौन से वाला क्वेश्चन करना चाहिए, इसलिए वो पूछता है कि क्या आप नॉय नहीं, आपका निक नेम बिग नॉय नहीं है? तो वो कहता है कि नहीं, मेरा ऐसा कोई नेम नहीं है, बल्कि मेरा नेम तो ये है। अब यहाँ पर इन्हें पता लग चुका था कि उन्होंने बहुत बड़ी गलती कर दी है। जिस इंसान के पीछे वो लोग थे वो इंसान तो रियल है भी नहीं था। वी तो इसी सदमे में जाकर कार में बैठा होता है, जबकि मीरन हर जगह पर बिग नोई के बारे में पता करी होती है, पर कहीं पर भी उसे कुछ भी पता नहीं चल रहा होता। और वी जो सोचा होता उसके ग्रैंडपा ने एक दफा पार्टी में अंकल नोई के बारे में बताया था कि तुमने इसका फेस याद रखना है, ये बहुत ही अच्छे इन्वेस्टर हैं, बहुत से लोगों में इन्वेस्ट करते हैं और इनके जैसे इन्वेस्टर कहीं पर भी नहीं होगा। पर वी अपने ग्रैंडपा को कहने लगता है कि ग्रैंडपा आप भूल गए हैं कि मैं लोगों के फेस नहीं देख सकता तो किसी को कैसे याद रख सकता हूँ। ये कहने के बाद वी वहाँ से भाग जाता है। इतने में कार में आकर मीरन भी बैठ जाती जो बताने लगती है कि मुझे अपनी फ्रेंड से पता लगा है कि बिग नोई सच में इस दुनिया में है और वो रियल पर्सन है, तो बस हमें पता करना है कि वो कौन है। पर वी कहने लगता है कि हमें कोई प्राइवेट इन्वेस्टर ही ढूंढना होगा क्योंकि हमारे पास इतना टाइम नहीं है कि हम किसी को ढूंढ पाए। तो मीरन कहते हैं कि अब तो ये हमें करना ही होगा। तो वी कहता है कि मैं ऐसा करना नहीं चाहता क्योंकि मैं अपनी कंपनी किसी और के हाथों में नहीं दे सकता। और हमें चैनल दिखाया जाता है जिसने वीडियो कॉल तनाया को की हुई थी, उससे वीडियो कॉल पे बात तो कर रहा होता है, अपनी शर्ट को भी उसके सामने उतार देता है। ये देखकर तनाया कहने लगती है कि तुम ऐसा मेरे सामने कैसे कर सकते हो, आखिर मैं एक लड़की हूँ। तो वह कहता है कि मुझे पता है कि तुम्हारे दिल में मेरे लिए कोई भी फीलिंग्स नहीं है तो मैं तुम्हारे सामने कुछ भी कर सकता हूँ, तो तुम्हें इस चीज से फर्क नहीं पड़ना चाहिए। वैसे भी मैं अपना फेस वॉश करने वाला था। तो तनाया कहती है कि जल्दी से मेरे पास इन्वेस्टर वाली फाइल ले आना, इससे पहले मेरा इरादा बदल जाए। तो चनान कहता है कि हाँ मैं ले आऊंगा, क्योंकि तनाया मान चुकी थी उसकी कंपनी में इन्वेस्ट करने के लिए। चनान की मॉम दिखाई जाती जिन्हें पता लगता है कि अभी तक वी की मॉम का कुछ भी पता नहीं चला और पिछले दो सालों से तो बिल्कुल भी कुछ पता नहीं है कि वो अब कहाँ पर है, क्या कर रही है। ये सुनकर वह कहने लगती कि मुझे अभी के अभी उनके बारे में पता करवाना है कि वो कहाँ पर है, क्योंकि जब मैं इस नाम की लड़की को ढूंढ रही थी तब तो मुझे कोई लड़की नहीं मिली, अब ये लड़की कहाँ से आ गई, इसके बैकग्राउंड के बारे में अच्छे से पता करो। और हमें मीरन दिखाई जाती है जो ब्राउनी बनाकर आंट नोई को देने के लिए आती है, पर आंट नोई तो तैयार वगैरह होकर कहीं जाने वाली होती है। उसकी ब्राउनी को देखकर कहने लगती है कि तुम देने के लिए आ गई, मुझे तो लगा था कि तुम आओगी नहीं क्योंकि मैंने तुम्हें पहले का टाइम दिया था। अब आगे से मीरन सॉरी करने लगती है कि मैं लेट हो गई, पर वो भी मीरन के पैसे उसको दे देती है और इतने में उनकी कार आ जाती है जो आंट नोई को लेने के लिए आई थी। आंट नोई कार में बैठी तो लगती है पर बताने लगते हैं कि ये ब्राउनी शुगर फ्री है और मैंने ये हेल्थ केयर सेंटर पे भेजने के लिए बनवाई है, तो ध्यान रहे कि हर कोई इसे खा ले। ये कहने के बाद कार में बैठ जाती है। अब उसकी बातें और उनके नेम को सुनने के बाद मीरन सोची होती है कि ये नेम उसने कहाँ पर सुना है, क्योंकि सभी उसको बिग नोई कह रहे होते हैं। और फिर कार में बैठकर वो कहने लगती है कि तुम किस तरह का बिहेव कर रही हो, जल्दी से ब्राउनी दो, और ब्राउनी पकड़ कर भी कार में रख लेती है। अब जैसे ही वो वहाँ से जाने लगती है तो मीरन को याद आ जाता है कि ये नेम किसका था। जल्दी से कार के पीछे भागने लगती है और उन्हें रोक रही होती है कि मुझे आपसे बात करनी है आंट नॉय। ये सुनते ही वो अपनी कार रोक लेती इसके पीछे भागने की वजह से। और वैसे हमें दिखाया जाता है कि वी के ग्रैंडपा किसी और से बात नहीं कर रहे होते बल्कि आंट नॉय से ही उस टाइम पर बात कर रहे थे और इसी से वी को मिलवाना चाहते थे, पर वी को तो लगता है कि वो किसी आदमी की बात करने पर ये तो एक औरत थी। अब मीरन जब अपनी बात बताती कि मेरे बॉस को आपकी इन्वेस्टमेंट की जरूरत है, ये सुनने के बाद वो कहने लगते हैं कि तुम मेरा टाइम को वेस्ट कर रही हो। ये कहकर वहाँ से जाने लगते हैं, पर मीरन भी उनके पीछे भाग भाग कर बता रही होती है कि हमने कौन सी वाली एप्लीकेशन बनाई है जो हेल्थ और किन किन चीजों को मुहैया करके बताती है। ये सुनने के बाद वो अपनी कार को रोक लेते हैं और उससे कहने लगते हैं कि तुम अपने बॉस से कहना कि मुझसे दो दिन बाद मिलने के लिए आए। ये सुनने के बाद तो मीरन खुश हो जाती है और वो भी वहाँ से चली जाती है। अब मीरन भी आकर वी को सारी बात बताती है। वी भी खुश हो रहा होता है कि तुमने रियल वाली नोई को ढूंढ लिया और पूछता है कि उन्होंने मिलने के लिए कब बुलाया, तो वो बताती है कि दो दिन बाद। तो वह कहता है कि इसका मतलब तुम यहीं पर सोगी। तो वह कहती है कि क्या मतलब। मीरन तो कुछ और ही समझ रही होती है, पर वी कहता है कि तुम जैसे समझ रहे हो ऐसा कुछ भी नहीं, क्योंकि यहाँ पर तुमने बहुत ही ज्यादा काम करना है तो तुम्हें यहीं पर सोना पड़ेगा। मैंने तो बस यही बात बोली, हमें अपने प्लान को बहुत अच्छा बनाना चाहिए ताकि वो हमारे प्लान को देखते साथ ही हमारे काम को एक्सेप्ट कर ले। और तुम्हें याद नहीं कि तुम हॉट चॉकलेट कॉफी मुझे बना कर देती हो, जाकर वो बनाओ ना। ये सुनते साथ ही Mirin भागकर कॉफी बनाने के लिए तो चले जाते, पर कॉफी बनाते हुए काफी खुश हो रही होती कि मुझे बिग नॉय मिल चुकी है, अब तो मुझे वी से डांट नहीं पड़ेगी काम बिगाड़ने की वजह से। ये सारी बातें उसकी आकर चेनॉन भी सुन रहा होता है। चेनॉन सोचने लगता है कि क्या वो सच में दुनिया में एग्जिस्ट करती भी थी। हमें चेनॉन की मॉम दिखाई जाती जिन्हें और भी इन्फॉर्मेशन वगैरह मिली होती है और पता लगता है कि वो तो मिसिंग है, वो तो मिल ही नहीं रही। ये सुनकर वो कहने लगते हैं कि वो मिसिंग नहीं है बल्कि इस दुनिया में है और मुझे उससे क्यों ना फर्क पड़े, वो वी की मॉम है और मैं नहीं चाहती कि वी की कोई भी साइड ले और कोई भी उसको सपोर्ट करने के लिए आए। और यहीं पर हमारा ये पार्ट भी एंड हो जाता है, पर इसका नेक्स्ट पार्ट 22 नवंबर को आएगा। तब तक नेक्स्ट पार्ट के आने का वेट करना। Okay bye bye.